दोस्तों ये जो वीडियो है ना, ये आप लोगों के लिए नहीं है, ये वीडियो आप लोगों के घर वालों के लिए है। जब जब आप लोग आलस में आओ तो आप लोगों के घर वालों को भी आप लोगों के साथ में कुछ ऐसे जुगाड़ करना चाहिए, तभी जाकर सुधरोगे। खासकर वो इंसान जो आलस में भरे रहते हैं पढ़ाई करते टाइम। How's the जोश? How's the जोश? How's the जोश? How's the जोश? तो पहले तो ये बताओ जोश कैसा है, हाई है कि नहीं है? अगर हाई है तो कमेंट बॉक्स में हाई लिखना। जोश हाई रहना चाहिए। अब तो यार नया सप्ताह स्टार्ट हुआ है, अगर इसी दिन स्टार्टिंग में ही जोश लो रहेगा तो पूरा कैसे चलेगा पूरा सप्ताह। और आप लोगों को तो सप्ताह थोड़ी ना चलाना है, आप लोगों को तो जब तक जोश हाई रखना है तब तक सिलेक्शन न हो जाए, तब तक आप लोगों को लगे रहना है। कौन कौन सही टाइम पर उठा है, जो टाइम उसने डिसाइड किया था, यानी कि जो जो भी टाइम आप लोगों ने डिसाइड किया था उस टाइम पर आप में से कितने ऐसे ऐसे फैमिली मेम्बर है जो उठ गए थे बिल्कुल उसी टाइम पर। ये अपने आप में एक ऐसी आदत होती है जो कि इंसान को बनानी पड़ती है। देखिए इंसान ना अगर देखो तो एक तरीके से सब इंसान एक ही तरीके से पैदा होते हैं, पर लेकिन हर एक इंसान लाइफ में कोई बहुत अच्छी पोजीशन पर पहुंच जाता है और कोई अच्छी पोजीशन पर नहीं पहुंच पाता। रीज़न पता क्या है? ये आदतें हैं। जो इन आदतों को सुधार लेता है वो अच्छी पोजीशन पर पहुंच जाता है, और जो आदतें नहीं सुधार पाता है वो अच्छी पोजीशन पर नहीं पहुंच पाता है। तो ये आदतें ही आप लोगों को एक सही डिसिप्लिन में लाकर आप लोगों को अपनी सक्सेस जो है वो आप लोगों के कदमों में लाकर रख देती हैं। तो इसलिए हमेशा अच्छी आदतें पालो, बुरी आदतें नहीं। जो एक बार डिसाइड कर लिया है और खुद से डिसाइड कर लिया है तो फिर उसको फॉलो करो। जैसे कि किस किस ने मॉर्निंग में गुनगुना पानी पिया है, कम से कम एक या दो गिलास, और कौन कौन रियलिटी में एक्सरसाइज कंप्लीट करके आया है, यानी कि अपनी एक्सरसाइज आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया है इस वीडियो में आने से पहले। ऐसा किस किस ने किया जरूर बताओ आप लोग यहाँ पर। देखिए ये छोटी छोटी चीज़ें आप लोग बनाकर चलो अपनी ज़िंदगी में आदत। और एक बात मैंने और बोली थी आप लोगों को, उठने से पहले अपना बिस्तर कम से कम आप लोग बना दिया करो, यानी कि अपनी जो चादरें वगैरह हैं जो भी आप लोग या फिर जो कंबल वगैरह ओढ़ते हो उनको फोल्ड करके रखना है, ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर ये छोटे छोटे डिसिप्लिन लाइफ में आएंगे तो आप लोग ज़िंदगी में अपने अंदर कॉन्फिडेंस पाओगे और यहीं से ही ज़िंदगी आगे बढ़ना स्टार्ट होती है, ठीक है। और बाकी जो भी फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में एक बार न्यू मेंबर लिख देना, ताकि मुझे पता चलता रहे कि जो जो भी पहली बार वीडियो देख रहे हैं मुझे उसका आइडिया लगता रहे, ठीक है। बाकी बहुत ही शानदार आज का ये INA रहने वाला है, जो कि Important News Analysis, और इसको प्यार से हम लोग बैलेंस डाइट बोलते हैं। बैलेंस डाइट क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक न्यूज़पेपर नहीं, अलग अलग न्यूज़पेपर और इसी के साथ में पीआईबी, ये इसके आर्टिकल कवर होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है आप लोगों के एग्जाम के लिए। और अच्छी बात क्या होती है, आप लोगों को यहाँ पर करंट के साथ में बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन भी मिलती है, उसी के साथ में एमसीक्यू की प्रैक्टिस होती है और प्लस आंसर राइटिंग का क्वेश्चन भी आप लोगों को मिलता है। और कई बार अगर टॉपिक इंटरव्यू के लायक भी हो तो उसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ से आप लोगों का इंटरव्यू का भी क्वेश्चन बन सकता है। तो इसीलिए इसका नाम बैलेंस डाइट रखा गया है, क्योंकि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो इस बैलेंस डाइट से बाहर आएगी। यानी कि शॉर्ट न्यूज़ हो गई, लॉन्ग न्यूज़ हो गई, अलग अलग सेक्शन की न्यूज़ हो गई, पर्सन इन न्यूज़ हो गया, वोकेबलरी हो गई, आंसर राइटिंग हो गई, या फिर जो प्लेस इन न्यूज़ हो गया, मतलब सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी अगर आप लोग पेशेंस के साथ में एंड तक बने रहेंगे। मैंने आप लोगों को पहले बताया था, ये बहुत बड़ी बात है। बहुत सारे ऐसे SLV फैमिली मेंबर हैं जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा पूरी वीडियो देखते हैं, और बहुत सारे ऐसे भी हैं जो पूरी वीडियो नहीं देखते हैं, कुछ पोर्शन देखकर निकल लेते हैं। उनको ये लगता है कि पूरी वीडियो कौन ही देखेगा। तो आप लोग अगर पूरी वीडियो भी देख पा रहे हैं ना, तो आप लोगों ने ये भी बहुत हिम्मत का काम कर दिया, आधों के बस की ये भी नहीं होता है। तो इसलिए जो जो भी फुल वीडियो देखकर जाता है वो पीठ थपथपा लिया करो। क्यों? क्योंकि वीडियो के एंड में जो सेक्शन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है सोर न्यूज़ वाला, वो वन डे टाइप के एग्जाम में बहुत फायदा पहुंचाता है। और जिस जिसका भी एग्जाम था, कल बहुत सारे एग्जाम थे, स्टेट पीसीएस के एग्जाम थे, कोई अलग अलग कोई दूसरे भी एग्जाम थे स्टेट के अंदर, बहुत सारे मैसेज मेल आ रखे मेरे पास में। तो कैसा हुआ आप लोगों का एग्जाम, अच्छा हुआ कि नहीं हुआ, और अगर कमी रह गई है तो कहाँ कमी रह गई है उसको सुधारना है, परेशान फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, चीज़ों को आगे लेकर चलना है। यही ज़िंदगी का नाम है। जो भी आप लोगों को प्रॉब्लम आए हमेशा बैठ के सोचो कि दिक्कत क्या हो गई है और इसका सोल्यूशन कैसे निकालना है। इसी तरीके से ज़िंदगी आगे बढ़ेगी, ठीक है। ज़िंदगी जैसा आप लोगों को लगता है वैसी होती नहीं है रियलिटी में। अगर आप लोग देखो तो प्रॉब्लम जो है वो पार्ट ऑफ लाइफ है, मतलब आप लोगों की ज़िंदगी का पार्ट है वो। तो problem are the are a part of life. आप लोगों की ज़िंदगी जैसे जैसे चलती रहेगी प्रॉब्लम रहेगी, कितना अच्छे से आप लोग उस प्रॉब्लम को बेसिकली ख़त्म करके निकल रहे हो, इसी को कहते हैं आर्ट ऑफ लाइफ। यानी कि यही है रियलिटी में ज़िंदगी को जीने का तरीका। अगर आप लोग प्रॉब्लम के नीचे आ जाते हो और अपना दम तोड़ देते हो कि यार प्रॉब्लम मेरे सर पे बैठ गया आके, तो भाई साहब वो आप लोगों को पनपने नहीं देगी। तो ये चीज़ें आप लोगों को पता होना चाहिए। हर एक इंसान की ज़िंदगी में प्रॉब्लम आती है यार। मैंने देखे बहुत सारी ऐसी पिक्चर्स जो वायरल हो रही थी सोशल मीडिया पर कि बच्चे जो है ट्रेन में ठुसे पड़े हैं जैसे तैसे पेपर देने के लिए, मतलब इतनी बुरी कंडीशन हो रखी है। आप लोग खुद सोचो, अगर जो एक तरीके से गया पेपर देने उसकी प्रॉब्लम मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि मैं भी एक किस ऐसे ही फेज से होकर गुजरा हूँ। जब कभी एग्जाम होता था, कहीं दूर जाना पड़ता था, जो बुरी हालत होती थी भाई साहब। आर्टिकल डिस्कस करने के बाद में जो क्वेश्चन पूछूंगा उनका आंसर तभी दे पाओगे जब आप लोग लेक्चर को टकटकी लगाकर देखोगे। तो इसलिए टकटकी लगाकर देखना है, तभी मजा आएगा, ठीक है। और फीडबैक जरूर देना, जैसा भी आप लोगों को लगता है ये डिस्कशन, आप लोग बता सकते हैं कि ये चीज़ पसंद है और ये चीज़ ना पसंद है, और किस चीज़ को इंप्रूवमेंट अगर कोई कराना है तो उसके बारे में भी आप लोग जरूर बताइएगा, ठीक है। तो आप लोगों का पार्टिसिपेशन जो है वही मुझे बेसिकली सही डायरेक्शन देता है। और क्वेश्चन के आंसर जरूर दिया करो, क्योंकि जो रेगुलर क्वेश्चन के आंसर दे रहे हैं उनके नाम जो है बेसिकली मुझे कईयों के आप लोगों ने देखा होगा अक्सर याद हो जाते हैं। मैं मुझे लगता है कि ये गायब कहाँ हो गया, आज आज आया क्यों नहीं है बच्चा पढ़ने, ठीक है। तो टीचर और स्टूडेंट के बीच में कम्युनिकेशन का यही तरीका है कि आप लोग आंसर दो, क्योंकि उसी से मुझे पता चलता है आप लोग भी वीडियो देख रहे हो, वरना मुझे क्या पता है यहाँ पर एक लाख बच्चे वीडियो देख रहे हैं, कौन कौन वीडियो देख रहा है। जो आंसर दे रहे हैं, जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसी भी तरीके से, यहाँ पर एक बेसिकली यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कुछ आकर लिख रहे हैं तो उनका ही तो पता चल रहा है। तो वो आप लोग जरूर काम करिए ताकि मुझे पता चलता रहे कि हाँ आप लोग लेक्चर देख रहे हैं, ठीक है, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ओके। तो ये आप लोगों को पार्टिसिपेट जरूर करना है।
सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पर ये होती है कि इंसान चला तो जाता है क्योंकि अलग अलग टाइम पर जाता है, पर लेकिन जब पेपर छूटने के बाद में उधर से आता है तो भाई साहब वो सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ होती है और उस सिचुएशन को मैंने बहुत अच्छे से फेस किया है। तो ये चीज़ें आप लोग समझ सकते हैं। तो ज़िंदगी में कोशिश करो कि एक पर्टिकुलर एग्जाम के लिए इतनी अच्छे से बैठ के मेहनत कर लो डिसिप्लिन के साथ में, ताकि आप लोग जो है उस पर्टिकुलर मुकाम तक पहुंच पाओ। और वो कैसे होगा? रेगुलरली डिसिप्लिन के साथ में सही टाइम पर सोना, सही टाइम पर उठना और एक प्रॉपर लगभग पंद्रह लगभग पंद्रह क्या मतलब लगभग आधे घंटे की एक्सरसाइज करना। इसके बाद में आप लोग अच्छे से पूरे दिन एक्टिवेट होके अपने आप को एक डिसिप्लिन में पढ़ा पाएंगे बैठा कर एक जगह, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोगों को करनी पड़ेगी। अच्छा, कितने ऐसे SLV फैमिली मेंबर हैं जो रियलिटी में जो डिसाइड करते हैं जिस टाइम पर सोना है उस टाइम पर सोते हैं और जिस टाइम पर उठना है उस टाइम पर उठते हैं? बताओ जरा, देखता हूँ कौन कौन आप लोग इसको फॉलो कर रहे हैं। ये आप लोग खुद ही देखेगा, बहुत सारे ऐसे होंगे जो कि इसको फॉलो ही नहीं कर पाते हैं। अगर ये भी चीज़ सुधार लेना, बहुत सारी चीज़ सुधर जाएंगी, ठीक है। इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रिसेंटली अभी यूक्रेन और रशिया के रीजन की वजह से भी यहाँ पर क्यों है न्यूज़ में वो मैं आप लोग कल बताऊंगा, न्यूज़ भी डिस्कस कर लूंगा। अभी आप लोगों को इनका नाम बताना है, तो देखता हूँ कौन कौन इनका नाम बताता है। दो दिन से ये टॉपिक डिस्कस करने की सोच रहा था, मैंने कहा इसको आज करूंगा कल करूंगा, तो आज मौका मिल गया। बहुत ही डिटेल में डिस्कस करूंगा काफ़ी अच्छे से और बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में डिस्कस करेंगे और क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करेंगे साथ साथ में, ठीक है। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आप लोग बोल सकते हैं कि देश की बेइज्जती की जा रही है भर भर कर। आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स, यानी कि भूखमरी में हमारी रैंक जो है 121 कंट्री में से 107वें नंबर पर हमारी रैंक रख दी गई यहाँ पर इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। आप लोग ये समझ रहे हो कि जो मुझे यहाँ पर इरिटेट कर गई चीजें, आप लोग अगर यहाँ पर दूसरे देश की रैंक देखोगे, हमारी रैंक 107 है। श्रीलंका की रैंक जहां पर एक तरीके से अभी आप लोगों को उड़दंग देखने को मिला 64 है। इंटरेस्टिंग चीज तो मुझे यहां पर यह लगी, जिस देश को हम लोग गेहूं भेज रहे हैं पाकिस्तान से होते हुए, उस देश में यहां पर अफगानिस्तान की रैंक 109 है। और जिस देश से गेहूं होते हुए जा रहा था पाकिस्तान से, वो यहां पर गेहूं चोरी करने के भी आरोप लगाए गए थे अफगानिस्तान के द्वारा पाकिस्तान के ऊपर, उसकी रैंक 99 है। आप लोग यहां से अंदाजा लगा सकते हैं, दुनिया में एक ऐसा प्रोग्राम जिसने सबसे ज्यादा लोगों का पेट भरा, वो यहां पर फोकस देता हुआ यहां पर चला जाता है। तो हमारी रैंक जो है वो सीरियस कैटेगरी में डाल दी गई है। इसको कहते हैं एक ऐसे देश की बेइज्जती करना जो देश जो है वो आगे बढ़ रहा है। तो एक तरीके से यूएसए का साथ न देने का ये खामियाजा आप लोगों को भुगतना पड़ता है। और हम लोगों ने इसको खंडित कर दिया है, इसको रैंक को। एग्जाम में क्वेश्चन भले ही बन जाए पर लेकिन आंखों में तो खनक गई है बिल्कुल कि ऐसी ऐसी रैंक दे रहे हैं हमको। तो यहाँ पर मन करता है कि जाकर उनको ना लतिया लतिया दिया जाए कि हमारे देश में इतनी भुखमरी है क्या, जितना बेसिकली तुम इन, मतलब एक तरह इंटरनेशनल लेवल पर बेइज्जती करना इसको बोल सकते हो। तो यहाँ पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हमारी रैंक 121 जो बेसिकली उसमें 121 देशों में 107वें पर रख दी गई है। तो ये जो इंडेक्स में हमारी रैंक रखी गई है इसी के बारे में थोड़ी बात करूंगा, ग्लोबल हंगर इंडेक्स, ठीक है। तो यहाँ पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो यहाँ पर कैलकुलेट किया गया इसके द्वारा, जो यूजिंग द डेटा 2017 से लेकर 2021 तक का, इसी के बीच में कोविड 19 भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। चार ऐसे इंडिकेटर हैं जिसमें अंडर नरिशमेंट रहता है, यानी कि इनसफिशिएंट कैलोरी, चाइल्ड स्टंटिंग के बारे में फोकस किया जा रहा है, चाइल्ड वेस्टिंग के बारे में फोकस किया जा रहा है और चाइल्ड मोर्टेलिटी के बारे में फोकस किया जा रहा है।
यानी कि बच्चे उठा लिए बस और बच्चों के ऊपर फोकस देते रहो, इससे पता चल जाएगा देश में भुखमरी है या फिर गरीबी है क्या है, और कोई है नहीं यहाँ पर उसको नहीं देखा जाएगा, और कोई है नहीं, मतलब फोकस यहाँ पर बस बच्चों के ऊपर फोकस दे दिया है, ठीक है, और उसके बेस पर यहाँ पर कंडीशन निकाल दी है। अगर बात करें हंगर के बारे में तो यहाँ पर ये मेजर किया जाता है एन, ये एक तरीके से <clears throat> जो रिपोर्ट है यहाँ पर 2006 से पब्लिश की जाती है और कंसर्न जो वर्ल्ड वाइड और इसी के साथ में यहाँ पर वेल्थ हंगर लाइफ जो है वो यहाँ पर इसको पब्लिश करती हुई नजर, प्रिपेयर करती हुई नजर आती है। आप लोगों को याद होगा, वैसे तो कोई ऐसा टॉपिक है नहीं जो पहले डिस्कस नहीं किया था, डिस्कस तो कर चुके हैं पहले भी कई बार, पर लेकिन यहाँ से क्वेश्चन बन जाए तो याद रखिएगा। अंडर नरिशमेंट, वेस्टिंग, स्टंटिंग और यहाँ पर अगर बात करें अंडर फाइव मोर्टेलिटी, इनको अगर आप लोग देखोगे ये चार कैटेगरी है, पर लेकिन मेनली तीन कैटेगरी है। चाइल्ड मोर्टेलिटी एक है, चाइल्ड अंडर नरिशमेंट एक है, और यहाँ पर जो एक तरीके से जो एक इनएडुकेट फूड सप्लाई एक है। इसके अंदर फिर आप लोगों को यहाँ पर ये अलग अलग कैटेगरी देखने को मिलती है। यानी कि इस तरीके से डेटा इकट्ठा किया जाता है कि दिख जाए हम लोग गरीब हैं, ठीक है। आप लोग ऐसे बोलो, मान लीजिए कोई इंसान घर पे मिलने आए और कई सारे इंसान ऐसे होते हैं बस अपना जैसा घर पे पहनता है, जैसे कुछ भी मिल जाता है, लोअर अपना चड्डी बनियान जो भी है अपना पहन के बैठ गए। वहां पे आ गया कोई पर्टिकुलर पर्सन, कह रहा है इस हालत में रहते हो तुम, अबे घर पे है अपने आराम से किसी हालत में रहे। आधे ऐसे भी लोग हैं अगर अकेला है तो नंगे घूम रहे हैं, अपना क्या बिगड़ रहा है, ठीक है। तो वो उसको देख के कहने लगे मतलब कि एक तरीके से इनको तो भाई साहब कपड़े भी नहीं मिल रहे पहनने के लिए। अब वो पता चला कि बाद में उसकी कपड़े की फैक्ट्री थी। तो ये कोई तरीका थोड़ी ना होता है, मतलब हम लोगों को खाना बांट रहे हैं और तुम कह रहे हो कि हमारा खुद ही बेसिकली इतनी बुरी हालत हो रखी है। तो ये है टॉप परफॉर्मर में इन्होंने डाल दिया है जिनके द्वारा अच्छा परफॉर्म किया गया, बेलारूस, ठीक है, इसके बोस्निया, इसी के साथ में चिली, चाइना, ये सारी टॉप परफॉर्मर में डाल दिए और हमको सीरियस कैटेगरी में डाल दिया, ठीक है। <laughs> ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, मतलब ये देखो अलार्मिंग कंडीशन में आप लोग बोल सकते हो 44 कंट्री सीरियस और अलार्मिंग हंगर लेवल जिनका है, तो वो अलार्मिंग हंगर लेवल में हम भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। चाइना जो है यहाँ पर बोला जा रहा है कि score of less than five, top जो एक तरीके से हैज टॉप द चार्टर एक तरीके से यहाँ पर टुगेदर 16 कंट्री यहाँ पर टॉप में देखने को मिल रही है चाइना। मुझे इंटरेस्टिंग तो लगा पाकिस्तान, अभी यहाँ पर रोटियों के इतने बुरे लाले पड़ रहे थे, बहुत ही बुरी कंडीशन वहाँ पर देखने को मिल रही थी। कोविड नाइन्टीन की दवाइयाँ प्रॉपर लोगों को नहीं पढ़ाई गई, उस टाइम पर भी लोग रो रहे थे। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर कोई ऐसा पैकेज भी नहीं लाया गया, वो कंट्री उसको आप लोगों को देखने को मिलेगा हमसे अच्छी रैंक दे रखी है। तो यहाँ से आप लोग लगा सकते हैं अंदाजा। तो सारी चीज़ें मैंने बताई, चार इंडिकेटर आप लोग याद रखिएगा जिसके ऊपर फोकस दिया जा रहा है। क्वेश्चन बन जाए, क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ से याद रख लेना, वैसे कोई याद रखने वाली जरूरत नहीं है, बेइज्जती पे बेइज्जती किए जा रहे हैं ये लोग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो ये चार्ट भी है आप लोगों के सामने कि ट्रेंड क्या है इंडिकेटर्स का, जो इंडिकेटर यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें आप लोगों के सामने निकल कर आ रही है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इसका जो डेटा है वो काफ़ी संकुचित है, यानी कि एक up to the mark data नहीं है जहां पर सबको फोकस देकर चला जा सके।
अदर और कई सारे यहाँ पर ऐसी रिपोर्ट हैं जैसे स्टेट ऑफ फूड, जिसके state of food security and nutrition in world, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, प्रेजेंट की जाती है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, उसके साथ में मिलकर ये भी काम करते हैं, ठीक है। ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट, इसी के साथ में नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे भी यहाँ पर बताता है इन सब चीज़ों के बारे में। तो यानी कि ऐसा है कि हमारे देश में इतने सारे प्रोग्राम हैं कि हर एक लोगों को हम लोगों ने कवर किया, उसके बाद भी हमारे देश में भुखमरी दिखा रहे हैं। जैसे कि ईट राइट मूवमेंट हो गया, ठीक है, पोषण अभियान हो गया, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, food fortification, national food security, mission Indradhanush, integrated child development scheme, मतलब हर सेक्शन को यहाँ पर कवर किया जा रहा है। और यहाँ पर इन्होंने ये जरा सी देर में रखकर हमारी रैंक ये दिखा दी। तो ये सारे इंडिकेटर कहीं ना कहीं चेंज होने चाहिए, तभी यहाँ पर ये होगा। अब बोलोगे सर इतना डिटेल में इस जो आर्टिकल है ये इससे क्या इससे क्वेश्चन बनते हैं, ऐसे ऐसे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो ये ऐसा टॉपिक है कि एग्जामिनर का भी फेवरेट बन जाता है जब देश की बेइज्जती होती है ना कई बार, तो यहाँ पर ये पता लगाने की कोशिश कहते हैं क्या लोगों को पता है, तो उसके बारे में क्वेश्चन भी आप लोगों को बनते हुए यहाँ पर नजर आते हैं, ठीक है। तो कई सारे क्वेश्चन है आप लोगों के सामने जिसके बारे में मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा ताकि चीजें आप लोग अच्छे से कनेक्ट कर पाएं। जैसे कि UPSC के द्वारा क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ पर बोला जा रहा है कि यहाँ पर UPSC के द्वारा 2016 में कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स की जो रिपोर्ट रहती है उसके अंदर में जो इंडिकेटर है तो under nourishment, child stunting, child mortality. तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, क्या ये पार्ट है यहाँ पर ये, तो मैंने चार बताए, चार में से तीनों के तीनों जो भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली आंसर क्या हो गया, आंसर सी हो गया। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं, ऐसा नहीं कि यहाँ से क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, तो आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी यहाँ से डायरेक्ट बन रहे हैं, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर बात करें नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया 2017 से यहाँ पर कि नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के बारे में कि अवेयरनेस फैलाने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर to create the aware to create the awareness related to the जो मेलनरिशमेंट यानी कि कुपोषण के शिकार होते हैं प्रेग्नेंट वुमेन में, रिड्यूस करेगा जो इंसिडेंट होते हैं एनीमिया यानी कि खून की कमी में बच्चों को और यहाँ पर यंग गर्ल और वुमेन के, ठीक है। प्रमोट करेगा कंजप्शन ऑफ मिलेट्स या फिर जो भी और दूसरे जो एक तरीके से अनपॉलिश्ड राइस है, और प्रमोट करेगा consumption of the poultry eggs. तो ये बातें यहाँ पर बोलेगी। तो कौन सा आप लोगों को सही लग रहा है यहाँ पर ये, ठीक है। बेसिकली नेशनल न्यूट्रिशन मिशन जो है यहाँ पर, इसके बारे में अगर थोड़ा सा आप लोग डिटेल में पढ़ोगे तो कई बार आप लोगों को बताई गई इसके बारे में, ये स्लाइड आप लोगों को याद आ रही होगी जिसमें मैंने कई बार आप लोगों को यहाँ पर चीज़ें बताई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से दो कंपोनेंट रहते हैं, एक तो यहाँ पर एजुकेशन, ये सब चीज़ें इसमें देखने को मिलेगी, इन्फॉर्मेशन, एजुकेशन और communication, campaign against the malnourishment और मल्टी सेक्टरल न्यूट्रिशन प्रोग्राम के ऊपर फोकस यहाँ पर किया जाता है। तो अवेयरनेस फैलाने के लिए भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आंसर जो है यहाँ पर दो स्टेटमेंट है यहाँ पर जो सही है आप लोगों की, और वो क्या है, वो है फर्स्ट और सेकंड, बाकी दो गलत है यहाँ पर ये, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा रहे हैं। कहने का मतलब ये कि अगर भुखमरी के बारे में ऐसी चीज़ों के बारे में बात करेंगे तो क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा रहे हैं, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा याद यहाँ पर आप लोग रख सकते हैं। 2018 में भी एक क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर पूछा गया, ये देख सकते हैं प्रीलिम्स के अंदर में बात की जा रही है कि वेरी रिसेंटली अभी which of the following country lakhs of the people either suffered from the severe famine और यहाँ पर मेलनरिशमेंट जिसकी डेथ हो गई, तो अंगोला, जाम्बिया या फिर Morocco, Tunisia, Venezuela, Colombia, Yemen या फिर साउथ सुडान। तो कौन है वो कंट्री जहां पर काफी ज्यादा दिक्कतें यहां पर देखने को मिली?
तो सबसे ज्यादा दिक्कत जो अगर आप लोग याद भी रखोगे यहाँ पर सऊदी अरेबिया के द्वारा इतना जबरदस्त तरीके से अटैक किया गया, लंबे समय तक यहाँ पर खस्ता हालत रही। तो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया गया, डायरेक्ट क्वेश्चन न पूछ के। सा यहाँ पर बेसिकली यमन और साउथ सुडान के अंदर बुरी खस्ता हालत यहाँ पर रिसेंटली अभी देखने को मिली, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन ही बनते हैं। ओके, एक क्वेश्चन यहाँ पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में तो बात की जा रही है कि प्रिपेयर किया जाता है अमेरिकन एनजीओ कंसर्न जो बेसिकली वर्ल्ड वाइड और इसी के साथ में बेसिकली वेल्थ हंगर लाइफ, ठीक है। तो इसके द्वारा यहाँ पर फर्स्ट पब्लिश किया गया 2006 में और ये एक तरीके से ये फोर कंपोनेंट इंडिकेटर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो सही आंसर क्या है? ए में बोला गया वन टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबोव। तो सही आंसर क्या है? सही आंसर यहाँ पर बी, क्योंकि यूएसए की नहीं है, यूरोपियन है यहाँ पर ये एनजीओ। और बाकी इंडिकेटर क्या क्या है वो आप लोगों को बताई दिए गए। तो इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है तो मैं आप लोगों को आंसर नहीं बताऊंगा और आप लोगों से पूछूंगा, क्योंकि बहुत बार मैंने आप लोगों को पढ़ाया है यहाँ पर चाइल्ड वेस्टिंग, चाइल्ड स्टंटिंग और चाइल्ड मोर्टेलिटी। तो इसका मतलब बेसिकली क्या है? Low height for age, low weight for height और मोर्टेलिटी रेदर एक तरीके से rate under the age of five. तो कौन सा पेयर करेक्ट है ये आप लोग बताओ, क्योंकि ये कई बार आप लोगों को बता चुका हूँ और आंसर भी आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाता है, ठीक है। तो ये ऐसी चीजें हैं जो कम से कम आप लोगों को याद होनी चाहिए। ओके, एक और क्वेश्चन, इतने क्वेश्चन बन गए आप लोगों के लिए, अब टॉपिक में कोई डाउट नहीं होना चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। कौन सा करेक्ट है यहाँ पर आप लोगों को बताना है। ईट राइट मूवमेंट इनिशिएटिव जो है food safety and standard authority of India का है। पोषण अभियान लॉन्च किया गया ministry of health and family welfare के द्वारा। प्रधानमंत्री जो वंदना योजना, ये एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जो यहाँ पर वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के द्वारा। सही आंसर क्या है? Only one, only two, all three या none of the above, A B C D. सही आंसर क्या है ये आप लोगों को बताना है। तो आंसर यहाँ पर बेसिकली बी सही। तो सारे के सारे स्टेटमेंट आप लोगों के सामने गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव मैंने डिस्कस किए थे, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया, hunger and poverty are the biggest challenge for the good governments government in India still to still today, ठीक है। तो इवेल्युएट करना है सक्सेस क्या क्या रहे हैं, क्या क्या प्रोग्राम है जिससे डील करने के लिए और मेजर सजेस्ट करने हैं। तो ये सारे प्रोग्राम गवर्नमेंट के जो मैंने बताए ये इसी की कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा गया 2019 में, यहाँ पर बोला गया कि आज की डेट में अगर आप लोग देखोगे जो गरीबी और भुखमरी है उसके बीच में अंतर जो है आप लोगों को भारत में गरीबी और भुखमरी के बीच संबंध जो है अंतर ये बढ़ता जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो किस तरीके से यहाँ पर एक तरीके से सोशल एक्सपेंडिचर यहाँ पर किए जा रहे हैं गवर्नमेंट के द्वारा, कहीं ना कहीं जो नॉन एसेंशियल आइटम पर भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछे जाते हैं। 2019 में यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया, तो कंफ्यूजन आना नहीं है। तो इस तरीके से आप लोगों के सामने क्वेश्चन भी है, प्रैक्टिस भी आप लोगों की होगी, तो फीडबैक जरूर देना कैसा लगा ये आर्टिकल, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी पोस्ट कर दूंगा यहाँ पर सारे क्वेश्चन जो आंसर राइटिंग ग्रुप में, तो उसमें जाकर आप लोग क्वेश्चन के आंसर जरूर दीजिएगा, ओके। कई सारे बच्चे रेगुलर पूछते हैं पीडीएफ कहाँ मिलती है, तो Study Lover Veer के नाम से सारे के सारे टेलीग्राम ग्रुप है यहाँ पर, जहां पर आप लोग जाकर कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है।
इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, पीआईबी में काफी डिटेल में ये आर्टिकल कवर किया गया और आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। जब एग्रीकल्चर से रिलेटेड हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, आप लोगों ने सुना है कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी तो रिवोल्यूशन था, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर एग्रीकल्चर के फील्ड में बहुत सारे रिवोल्यूशन आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो अगर आप लोग एग्रीकल्चर के बारे में कुछ पूछा जाए तो यहाँ पर इसके बारे में क्वेश्चन बन सकता है कि कैसे यहाँ पर इसके रिलेटेड स्टार्टअप हैं, कैसे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। और जम्मू एंड कश्मीर जो कि वैसे भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है तो उससे रिलेटेड है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अभी यहाँ पर पहले तो ये एग्रीकल्चर के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये याद रखिएगा। हमारी कंट्री में यूनियन स्टेट मिनिस्टर जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, उनके द्वारा पर्पल रिवॉल्यूशन के चलते यहाँ पर स्टार्टअप की बात की जा रही है ताकि जो ministry of science and technology है वो भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सके। और पर्पल रिवॉल्यूशन जो कि लेवेंडर के लिए है, लेवेंडर रिवॉल्यूशन भी बोलते हैं यहाँ पर, दो हज़ार सोलह से यहाँ पर ये इसका बेसिक फोकस है। यहाँ पर क्या था, यहाँ पर थ्रू एरोमा मिशन, ठीक है। तो हमारी कंट्री में सी एस I R भी यहाँ पर काम करती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो सब मिलकर यहाँ पर क्या कोशिश कर रहे हैं कि पर्टिकुलर रिवोल्यूशन को लेकर आया जाए यहाँ पर इस फील्ड में, ताकि हम लोग जो प्रोडक्ट बाहर से खरीद कर लेकर आते हैं ना, उनको अपने ही देश में अगर हम लोग बनाने लगे तो दूसरी कंट्री के ऊपर हमारी डिपेंडेंसी जो है वो काफ़ी कम हो जाएगी। और याद होगा मैंने डिस्कस किया था आप लोगों से कि इसका जो ऑयल है वो दस हजार रुपये पर लीटर के हिसाब से मार्केट में बेचा जाता है। तो सोचो किसान अगर अपने खेतों में लगाएंगे तो उनको कितना फायदा यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में याद रखिएगा, जो फार्मर है यहाँ पर उनको बेसिकली फ्री लेवेंडर सैम्पलिंग दी जा रही है, ठीक है, जो कि नॉर्मली अगर बात करें चार से पाँच रुपये पर सैम्पलिंग के हिसाब से यहाँ पर पहले मिलती थी, तो उसको फ्री भी प्रोवाइड करा जा रहा है। और इसी के साथ में यहाँ पर अगर फ्री प्रोवाइड करा जा रहा है तो इससे फायदा क्या हो रहा है, उनको अपने हिसाब से बस इसको लगाना है, तो उसके चलते उनको फायदा देखने को मिलेगा। और भी कई सारी सपोर्ट यहाँ पर प्रोवाइड कराई जा रही है। तो अभी यहाँ पर हमारी कंट्री में कौन एजेंसी है जो मिलकर काम कर रही है, सी एस I R यहाँ पर मिलकर काम कर रही है। इसी के साथ में मैंने अभी आप लोगों को बताया तो यहाँ पर आई I am यानी कि आई आई I am, तीन आई आई हैं, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ यहाँ पर इंटीग्रेटिव मेडिसिन जम्मू भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये रेस्पॉन्सिबल है यहाँ पर एरोमा मिशन को सक्सेस दिलाने के लिए। और फार्मर की इनकम भी डबल करने की बात की जा रही है, देखते हैं कितना इनकम डबल होती है, हालांकि वो अभी लग नहीं रहा है कि ऐसा कुछ हो रहा है दो हज़ार बाईस तक का। और खासकर महिला जो फार्मर है यहाँ पर उनका काफी अच्छा पार्टिसिपेशन आप लोगों को यहाँ पर इसके अंदर देखने को मिले, मिलेगा आने वाले टाइम में, ठीक है। तो यहाँ पर जब मैं रिवोल्यूशन की आप लोगों से बात कर रहा हूँ तो रिवोल्यूशन हमारे देश में ऐसा नहीं कि एक ही है, बहुत सारे रिवोल्यूशन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर आप लोगों को एक बात याद रखनी है कि अक्सर जब हम लोग एग्रीकल्चर के बारे में बात करते हैं और हम लोग फार्मर के बारे में बात करते हैं तो महिलाओं को हम लोग भूल जाते हैं। खासकर अगर बात करें डेयरी सेक्टर में अगर आप लोग जाएंगे तो सत्तर से पिछहत्तर प्रतिशत महिलाएं वहां पर काफी बड़ा रोल प्ले करती हैं। तो ये काफी बड़ी दिक्कत देखने को मिलती है कि हम लोग उनको कई बार किसानों की तरीके से ट्रीट ही नहीं करते, उनको फार्मर मानते ही नहीं है। तो उनके ऊपर फोकस देना काफी ज्यादा जरूरी है, जो अक्सर हम लोग इग्नोर कर देते हैं। तो ये इसके ऊपर फोकस देने की भी बात यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, कई बार ये ऐसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर अभी लगभग छह हज़ार हेक्टेयर में यहाँ पर कोशिश की जा रही है, लगभग छियालीस जो डिस्ट्रिक्ट हैं उसमें फेज वन में एरोमा मिशन को यहाँ पर इंप्लीमेंट करने की बात की गई।
अब फेज टू में यहाँ पर स्किल्ड जो लेबर फोर्स लाई जा रही है और लगभग पैंतालीस हजार जो फैमिली है उनको बोला जा रहा है कि इससे फायदा पहुंचने को मिलेगा। तो सी एस आई आर पूरा जोर इसके अंदर लगा रहा है इस पर्टिकुलर मिशन के अंदर में, ठीक है। तो सी एस आई आर जो है एरोमा मिशन इसका याद रखिएगा, ताकि यहाँ पर सुपीरियर वेराइटी की एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी यहाँ पर लाई जा सके, वैल्यू एडिशन किया जा सके एरोमेटिक क्रॉप के अंदर में, स्किल डेवलपमेंट की एक्टिविटी भी यहाँ पर देखने को मिले, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलप की जा सके, बिजनेसमैन यहाँ से निकल कर आएंगे हमारे खेतों से। अगर विदेशों में आप लोग जाओगे ना, वहां पर किसान जो है वो किसान नहीं है, उसकी दुर्गति नहीं है, वो एक बिजनेसमैन की तरीके से अपनी जिंदगी जीता है। और हमारे यहाँ पर अगर आप लोग जाकर चीज़ों को चेक करोगे तो मैक्सिमम किसान जो है वो सुसाइड करते हुए नजर आते हैं। तो उससे पीछ ऊपर उठना है यहाँ पर। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जनरेशन आप लोगों को यहाँ पर एक तरीके से वैल्यू और मैनेजमेंट भी सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, प्रमोशन और सब चीज़ें भी यहाँ पर फिर निकल कर आएंगी, प्रॉपर प्रोसेसिंग भी। आप लोगों ने देखा होगा हमारी कंट्री में एग्रीकल्चर में काफ़ी अच्छा खासा उत्पादन हम लोग करते हैं, पर लेकिन प्रोसेसिंग के फील्ड में हम लोग काफ़ी पीछे हैं, तो उसमें भी काम किया जाएगा आने वाले टाइम में, तो काफ़ी कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं। खासकर अगर रिवोल्यूशन के बारे में बात करें तो एग्रीकल्चर के फील्ड में यहाँ पर बहुत सारे रिवोल्यूशन आप लोगों को देखने को मिलते हैं, और भी अलग-अलग फील्ड में भी, जैसे ब्लैक रिवोल्यूशन पेट्रोलियम के फील्ड में, ब्लू रिवोल्यूशन फिशरी प्रोडक्शन में, ब्राउन रिवोल्यूशन लेदर के फील्ड में, गोल्डन रिवोल्यूशन ये फ्रूट हनी ये इसके फील्ड में, ग्रीन रिवोल्यूशन यहाँ पर फूड ग्रेन जो होता है, grey revolution fertiliser, pink revolution onion, red revolution यहाँ पर मीट या फिर tomato, silver revolution egg poultry, white revolution ये तो फ्लड जानते हो, ऑपरेशन फ्लड, मिल्क यानी कि डेयरी प्रोडक्शन में, yellow revolution oil seed, evergreen revolution overall development of agriculture. तो ये आप लोग यहाँ पर इस तरीके से समझ सकते हैं। अक्सर मैच करने के लिए यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि ये क्वेश्चन मैं भी आप लोगों से पूछ लेता हूं, तो आप लोग याद रखिएगा। कल शाम वाली क्वेश्चन की वीडियो किस किस ने देखी है, उसमें कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए। अगर कोई डाउट होगा तो उसको दूर कर कर आप लोगों को आगे बढ़ना है। और पीडीएफ वगैरह भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाती है Study Lover Veer के नाम से टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है, तो आप लोग जरूर देखिएगा। और एक वीडियो थी, ये बहुत पहले बनाई थी, ये सामने आ गई, एक बच्चे के द्वारा बोला गया सर काफ़ी अच्छी लगी वीडियो, मैंने कहा फिर से शेयर कर देता हूँ। तो देखना यार, जिंदगी में अगर जोश चाहिए ना आप लोग अपना काम करने के लिए, तो इस तरीके से आप लोग काम करना पड़ेगा, ठीक है। नॉर्मली अक्सर हम लोग क्या सोचते हैं, अपनी कंफर्टेबल लाइफ जीना सोचते हैं, पर लेकिन हमारी ज़िंदगी में कंफर्टेबल लाइफ अगर जीना सोचेंगे और ऊपर से सोचेंगे कि यार अच्छी भी चीज़ें हो जाएं, तो कंफर्टेबल जोन में अक्सर अच्छी चीज़ें आप लोगों को देखने को नहीं मिलती हैं। तो उसके लिए आप लोगों को थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तो वो ज़रूरी है। अगर वो नहीं करोगे तो कोई और करेगा, तो फिर आप नहीं करोगे तो कोई और चीज़ों को ले जाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा अपने आप को डिसिप्लिन में लाओ, अपनी ज़िंदगी है, आप ही को इंप्रूव करनी है, किसी और की लाइफ थोड़ी ना इंप्रूव कर रहे हो यार, अपनी लाइफ इंप्रूव कर रहे हो। तो अपने लिए भी काम नहीं कर रहा है जो इंसान, वो दूसरों के लिए क्या करेगा, सोचो एक मिनट के लिए। तो अपने लिए कम से कम काम किया करो। पीडीएफ यहाँ पर मिल जाती है। आंसर राइटिंग ग्रुप में मैंने कल आप लोगों के लिए यहाँ पर एस्से भी दिया था और एथिक्स का क्वेश्चन भी दिया था, बहुत सारे बच्चों के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया। हालांकि पेपर भी था कई सारों का, कोई बात नहीं, तो आज पार्टिसिपेट कर लेना। कॉन्ग्रेचुलेसन्स, पिछहत्तर हजार लोग पूरे यहाँ पर जुड़ चुके हैं, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, एक ना कम ना ज़्यादा है, ठीक है, आंसर राइटिंग ग्रुप में। तो आप लोग भी यहाँ पर पार्ट बन सकते हैं, ओके। और यहाँ पर ये आप लोगों के लिए है।
इसी के साथ में SLV है जहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर कई सारी चीज़ें मिल जाती हैं, तो इसको भी आप लोग अपना पार्ट बना लीजिए लाइफ का। बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो इसमें भी आप लोग अगर अच्छे से इसको एंजॉय करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में कई सारे आप लोगों को आर्टिकल्स भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो कोई भी डाउट यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो ये थे कुछ ग्रुप जो कि आप लोगों को फायदा पहुंचाएंगे। क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, brown revolution, silver revolution, golden revolution और येलो रिवोल्यूशन किस किस से रिलेटेड है यहाँ पर ये, ठीक है। तो मैच कर लो यहाँ पर और करेक्ट क्या मैच है वो बताना, और सारे का सारा आंसर आप लोगों के सामने यहाँ पर है, आंसर यहाँ पर सी हो गया। UPSC ऑलरेडी क्वेश्चन यहाँ से पूछ चुकी है, अगर आप लोग देखोगे इस तरीके के मिशन जो होते हैं, बोला जा रहा है यहाँ पर किसके बारे में, ये बेसिकली नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन के बारे में बोला जा रहा है, ठीक है। कैसे यहाँ पर बेसिकली बूस्ट करता है प्रोडक्शन, प्रोडक्टिविटी और इनकम जो हॉर्टिकल्चर फार्मर है, और इसके चलते कैसे यहाँ पर इंक्रीज की जा सकती है इनकम, ठीक है, कितना इंक्रीज हुई भी है यहाँ पर। तो ये बात की जा रही है हॉर्टिकल्चर मतलब बागवानी, फूल पत्तियां, ये फल वगैरह, ये सारी चीजें लगाना, ये आप लोग जानते हैं। मैंने आप लोगों को याद हो गया और बताया था कि गेंदे की खेती एक पर्टिकुलर जो मेरा दोस्त था उनके खेतों में की जाती थी। मैंने कहा गन्ने की छोड़ के गेंदे की खेती कर रहे हो, कह रहे कि तुमको नहीं पता भाई इसमें बहुत सारा अच्छा खासा प्रॉफिट होता है, ठीक है, पर लेकिन हर चीज़ में मेहनत लगती है। तो उसको लेके जाना, फिर उसको पहले उसको मतलब एक तरीके से ना अपने एरिया से उसको फिर डिस्ट्रिक्ट में पहुंचाना, डिस्ट्रिक्ट से फिर आगे पहुंचाना, तो एक तरीके से जैसा प्रोडक्ट होगा वैसे ही आप लोगों को उसका प्राइस देखने को मिलता है। तो ये इसके बारे में इन्फॉर्मेशन, तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन को भी प्रैक्टिस करते चला करो जब कोई क्वेश्चन रहता है, ठीक है, तो क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे तो और अच्छी चीजें याद रख पाओगे, ठीक है। चोर आज की डेट में जितने शातिर होते जा रहे हैं उतना ही शातिर यहाँ पर आप लोगों को भी बनना पड़ेगा और उतना ही शातिर हमारी पुलिस को भी बनना पड़ेगा, ताकि चोरों से निपटा जा सके। जब तक चोर जो हैं चार कदम आगे रहेंगे तब तक वो अपना जिंदगी के मजे लूटते रहेंगे। मूवी देखी होगी धूम, उसमें क्या रहता है, उसमें एक तरीके से दिखाने की कोशिश की गई कि चोर कितने स्मार्ट हैं, पुलिस हमेशा लेट पहुंचती है, पर लेकिन चोर और पुलिस जो भी कर रहे हैं वो कर रहे हैं, आप लोगों को अपने लेवल पर स्मार्ट रहना पड़ेगा। अभी कुछ दिनों पहले एक बच्चे का मेल आता है, मेल नहीं उसका इंस्टाग्राम पे मतलब मैसेज था, तो बोला था कि सर अभी रिसेंटली क्या हुआ, व्हाट्सएप पे एक मैसेज आया, तो एक पर्टिकुलर लिंक था, मैंने उस पर क्लिक किया और अकाउंट से जो है वो पैसे निकलने स्टार्ट हो गए। तो आज की डेट में बहुत सारे ऐसे तरीके हो गए हैं फ्रॉड करने के कि आप लोगों की मेहनत की कमाई या फिर आप लोगों के मम्मी पापा की मेहनत की कमाई चुटकियों में उड़ाई जा सकती है। तो ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोग अवेयर रहें। डिजिटल INDIA तो हम लोग बोल रहे हैं, पर यहाँ पर डिजिटल INDIA के साथ में अवेयरनेस भी लगाना हम लोगों को पड़ेगा। जब तक लोग जागरूक नहीं होंगे तब तक उस चीज़ का कोई मतलब नहीं है। आप लोगों को पता है हमारे संविधान में पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार है, पर लेकिन कितने ऐसे लोग हैं जो उनका ढंग से इस्तेमाल करते हैं। बना तो रखे हैं हमारे देश के जो संविधान निर्माताओं ने, पर लेकिन हम लोग उनका इस्तेमाल ही नहीं करते हैं। तो क्या मतलब हो गया उनका संविधान का जो आप लोगों के सामने जो एक फंडामेंटल राइट दे रखे हैं। इसलिए जागरूकता बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर उनका ढंग से इस्तेमाल करना है।
साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव जो कि काफी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, उसके तहत ट्रेन किया जा रहा है चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर को, ताकि आने वाले टाइम में अगर कोई भी साइबर अटैक जैसी कोई सिचुएशन होती है उसके साथ में कैसे टैकल करना है। क्योंकि अगर उस चीज को हम लोग टैकल नहीं कर पा रहे हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। आप लोग खुद सोचिए, हम लोग कह रहे हैं कि अपनी कंट्री में डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव लेकर आना है, पर लेकिन लोग जो है डरने लगे कि यार अकाउंट में पैसे नहीं रखने हैं, अकाउंट में से पैसे उड़ जाते हैं, लोगों के उड़ भी रहे हैं पैसे। तो इससे लोगों के अंदर में अगर खौफ आ गया ना एक बार, तो भाई साहब सारी डिजिटल चीजें जो हैं वो धरी की धरी रह जाएंगी। तो इसलिए जरूरी है कि सिक्योरिटी प्रोवाइड कराना और इसके चलते लोगों को गाइड करना। तो ये दो तरीके से आप लोग देखते हैं, यहाँ पर इंटरनल सिक्योरिटी के साथ में भी कनेक्ट कर सकते हैं और लोगों की प्राइवेसी के बारे में बात करें तो जीएस पेपर 2 के साथ में भी आप लोग इसको कनेक्ट करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर काम कौन कर रहा है, जो मिनिस्ट्री है उसका नाम याद रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, वो यहाँ पर काम कर रही है। साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव, यानी कि अपने देश को कैसे सुरक्षित हम लोगों को करना है, ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जो कि ministry of information electronics and information technology के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो सबसे पहले तो मिनिस्ट्री आप लोगों को पता होना चाहिए कौन है मिनिस्ट्री, और जब भी मैं मिनिस्ट्री बोला करूं एक छोटा सा काम आप लोगों को करना है, तुरंत उसके मिनिस्टर नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो, ठीक है। ये छोटी सी चीज़ जो आप लोगों को करनी है, बाकी सारी मैं चीज़ें जो हैं वो मैं आप लोगों को बता ही देता हूँ। ये छोटी सी एक ऐसी चीज़ है जो मैं ये चाहता हूँ कि कम से कम ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। ये एक अवेयरनेस प्रोग्राम है और यहाँ पर साइबर क्राइम के बारे में लोगों को समझाना, अपने लोगों को तैयार करना, एक प्रॉपर टीम बनाना। गवर्नमेंट चाहती है ऑल द डिपार्टमेंट, अब एक डिपार्टमेंट थोड़ी ना है, मान लीजिए आज के डेट में फाइनेंस मिनिस्ट्री होगी, होम मिनिस्ट्री होगी, ठीक है, डिफेंस मिनिस्ट्री होगी, अलग अलग मिनिस्ट्रियां सारी, तो सबकी सुरक्षा तो है जरूरी, वरना दिक्कत हो जाएगी यहाँ पर अगर सुरक्षा नहीं रहेगी। तो उसी के चलते यहाँ पर ये सुरक्षा के फील्ड में इंटरेस्टिंग चीज है कि पब्लिक प्राइवेट इनिशिएटिव आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, यानी कि पब्लिक और प्राइवेट दोनों मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं ताकि अगर कोई प्रॉब्लम आती है साइबर सिक्योरिटी के फील्ड में उसको रोका जा सके। क्योंकि आज की डेट में हम लोग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन या फिर इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के फील्ड में हम लोग यहाँ पर रह रहे हैं, इसको अगर ढंग से लेकर चलना है तो चीजों को सुधारना पड़ेगा। फाउंडर कौन है यहाँ पर? ये साइबर सुरक्षित जो भारत इनिशिएटिव है ये मिलकर काम किया जा रहा है माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा, इसी के साथ में मिलकर काम कर रहा है इंटेल, बड़े बड़े प्लेयर हैं भाई साहब यहाँ पर। तो इस तरीके के प्लेयर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। डायमेंशन डेटा करके भी कंपनी है, रेड हैट करके कंपनी है, तो ये सारे फाउंडिंग जो है मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं और ये शेयर कर रहे हैं अपने पार्टनर के साथ में इंफॉर्मेशन। वो पार्टनर कौन है? जैसे हमारी कंट्री में कई सारी कंपनी आप लोगों को देखने को मिलेगी, एक तो CRTIN हो गया, NIC हो गया, नेस्कॉम हो गया, बहुत सारी के साथ में मिलकर काम किया जा रहा है ताकि कल को कोई भी ऐसा इशू देखने को ना मिले। तो इसका बेसिक पर्पज यहाँ पर क्या निकल कर आता है, साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव जो है हमारे देश की एक कैपेसिटी बिल्डिंग कर रहा है कि लोगों को समझाया जा सके और हम अपनी एक तरीके से एक ऐसी सुरक्षा तैयार कर ले ताकि हम लोग कहीं ना कहीं एक कल को कोई अटैक होता है इस तरीके का तो उससे बच सकें, क्योंकि अगर जो हम लोग तैयार नहीं रहेंगे तो फिर दिक्कतें देखने को मिलेगी।
बहुत सारी चीजें यार आज के डेट में, क्या ऑनलाइन नहीं कर रहे हैं आज के डेट में आप लोग। 24 घंटे ऑनलाइन की दुनिया में आप लोग जीते हैं। यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, ये तो हो ही गए। इसके साथ में आप लोग जाओगे अमेजन, इसी के साथ में जाओगे ओला, उबर, ये सारी चीजें आप लोग देखो। सारे ऐप हैं आज के डेट में, जो भी आप लोग आज के में खाना बना रहे हैं उसके लिए जोमेटो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। कहीं पर किसी भी तरीके से अगर आप लोग देखो कोई पेमेंट करना है, पेटीएम आप लोगों का देखने को मिलेगा। हर जगह ऐप है, एजुकेशन के लिए तो ऐप ही है, ये सारी चीजें भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इससे प्रॉब्लम क्रिएट होती है, तो इसमें जरूरी है कि मिलकर काम किया जाए और सिचुएशन को कंट्रोल किया जाए। जो भी कोई ऑफेंस यहाँ पर देखने को मिलता है तो उसमें हमारी कंट्री की जो साइबर सिक्योरिटी पुलिस है, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी पॉलिसी है, या फिर लोगों के डेटा को कैसे सुरक्षित रखना है, वो सारी बातें हैं, तो उस पर काम करना काफी ज्यादा जरूरी है। इसमें तीन पिलर ये लेकर चल रहे हैं। तीन पिलर मतलब तीन ऐसे कंधे हैं जिसके ऊपर ये पॉलिसी टिकी हुई है, और उन तीन कंधों में जो सबसे स्ट्रॉन्ग कंधा है वो है अवेयरनेस। अवेयरनेस मतलब लोगों को जितना जागरूक किया जाएगा उतनी ही फ्रॉड के केसेस जो हैं वो कम होते हुए आप लोगों को नजर आएंगे। पॉइंट नंबर टू है एजुकेशन। एजुकेशन एक ऐसा पिलर है किसी भी फील्ड में जिसके बेस पर इंसान को स्ट्रॉन्ग एक तरीके से बनाकर खड़ा किया जा सकता है। और तीसरा है यहां पर जो कि इंपॉर्टेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा, यह है इनेबलमेंट। यानी कि एक तरीके से आप लोग ये बोल सकते हैं लोगों को सक्षम बनाना है इस तरीके की हरकतों से बचाने के लिए। सक्षम कब होंगे? जब वो एजुकेटेड होंगे और जब वो जागरूक होंगे तब वो सक्षम होंगे। तो इसलिए यहां पर ये इनेबलमेंट भी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। तो ए ई ई अगर आप लोग याद रखेंगे तो ये एक तरीके से तीन पॉइंट लिखने के लिए भी आप लोगों के मिल जाएंगे, या फिर तीनों के तीनों पॉइंट स्टेटमेंट में देकर बोल देगा कि साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव के तीन पिलर कौन से हैं। आप लोग बोलोगे यार ये कहां से आ गया। तो अवेयरनेस, एजुकेशन और इनेबलमेंट। इनेबलमेंट मतलब सक्षमता, सक्षम बनाना है इंसानों को, ठीक है। जैसे आज की डेट में मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, आप लोग सक्षम हो ताकि एग्जामिनेशन आप लोग क्लियर कर सको, तो ये सक्षम बनाना है। तो ये इस तरीके से चीजें आप लोग समझ सकते हो, आप लोगों को जागरूक करना है उस चीजों के लिए कि हाँ यार ये भी चीजें होती हैं। इसीलिए लेक्चर में एक चीज आप लोगों ने नोटिस की होगी, आप लोगों को प्रीलिम्स के साथ साथ में मेंस के बारे में भी क्वेश्चन मिलते हैं, इसी के साथ में इंटरव्यू के बारे में भी आप लोगों को यहाँ पर चीजें बताई जाती हैं। तो इससे क्या होता है, आप लोग एक प्रॉपर वे में एक अपनी पूरी यानी कहते हैं कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी लेकर आप लोग चल पाते हैं। तो ये काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो साइबर सिक्योरिटी के बारे में लोगों को अवेयर कराना एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा, क्योंकि लोगों को आज तक भी आजादी के 75 साल साल सेलिब्रेट कर रहे हैं, आज तक भी अपने फंडामेंटल राइट नहीं पता है अगर आप लोग लोगों से जाकर पूछोगे। तो ये इसलिए जरूरी है, लोग जितना चीजों को जानेंगे उसका इस्तेमाल तभी वो कर पाएंगे। इसी के चलते एक तो होता है अवेयरनेस। अवेयरनेस क्यों रहती है? ताकि कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो सके। फिर इसके साथ में एक सबसे ज्यादा चीज आती है कि प्रॉब्लम हो गई है, अब कैसे सोल्यूशन निकालना है। तो उसके लिए आता है फिर मिटिगेशन, यानी कि उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना। सुना है ना, prevention is better than cure, यानी कि बीमारी हो गई है तो अगर बात करो बीमारी होने से पहले सुरक्षित हो जाओ। जैसे ही सर्दी आना स्टार्ट हो जाएंगी अब तो आप लोग क्या करना है, अपने स्वेटर वेटर वगैरह अपने अच्छे से इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। अपने आप को पानी को थोड़ा सा गुनगुना पीना स्टार्ट कर देना है। नहाते धोते टाइम थोड़ा सा चीजों का ध्यान रखिए कि हाँ एक सेहत बेबार वो एक तरीके से खराब ना हो जाए। मौसम चेंज होता है, सेहत सबसे ज्यादा खराब होती है।
ये चीजें आप लोगों को प्रिवेंशन का काम करती है। पर लेकिन फिर भी नहीं सुधरे, खांसी नजला जुकाम हो गया, बुखार हो गया, ऊपर से एग्जाम आ रहा है, भाई साहब लेट गए, तो क्या फायदा हो गया उसका। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसे पेपर आता है पास में, ठीक है, तो उसके लिए आप लोगों को चीजें सोचनी पड़ेगी, यार कल को पेपर है, ठीक है, पता चला आज बीमार हुए पड़े हैं, तो ये लापरवाही होती है भाई, इनको सोचना पड़ेगा आप लोगों को। ये छोटी छोटी चीजें जिनके ऊपर फोकस करना पड़ेगा। पता है ये चीज जिंदगी खराब कर रही है, फिर भी वही काम किए जा रहे हैं। तो ये सबसे एक तरीके से मुझे सबसे घटिया चीज लगती है कि इंसान अपने ही ऊपर नहीं फोकस कर पा रहा है। सोचो आप लोग खुद के, एक इंसान है वो प्रिपरेशन कर रहा है कि कल को चलकर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनना है, IAS बनना है, आईपीएस बनना है। अरे IAS आईपीएस बन जाना, पहले अपने आप को संभालना तो सीखो। जब आप लोग अपने आप को संभाल पाओगे तभी तो एक डिस्ट्रिक्ट को संभाल पाओगे। बनने के लिए तो आप लोग चीफ मिनिस्टर बनो, क्योंकि सोच ना कभी लिमिटेड नहीं होनी चाहिए। जितनी बड़ी सोच आप लोग रखोगे जिंदगी में, वो एक आप लोगों को ऐसी पोजीशन पर ले जाके रखेगी जहां जिस सोसाइटी में, समाज में आप लोग रह रहे हैं, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो सोच आप लोगों को सोचने के लिए मजबूर करती है कि इस शौचालय से बाहर निकलकर आप लोग अपना खुद का एक विद्यालय बनाएं जहां पर आप लोग खुद अपनी जिंदगी भी सुधारें और दूसरों की भी जिंदगी सुधारें। तो ये जिंदगी आप लोग हमेशा अच्छे डायरेक्शन में लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो इसके चलते लोगों को ट्रेनिंग देना जरूरी है यहाँ पर। उसके चलते यहाँ पर भी ये प्रोग्राम चल रहा है जिसमें यहाँ पर बहुत सारी चीजें आप लोगों को आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। तो ये जो इनिशिएटिव होते हैं इनका बेसिक पर्पज यही रहता है कि कैसे लोगों को एजुकेट करना है, कैसे लोगों को जागरूक करना है, और उसी मुद्दे के ऊपर यहाँ पर ये इनिशिएटिव काम करते हैं। अभी जो ट्रेनिंग दी जा रही है वो ट्रेनिंग यहाँ पर जो national e governance division ministry of जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, वो यहाँ पर इसको इंप्लीमेंट करता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो इंप्लीमेंट कौन कर रहे हैं यहाँ पर, ये एक तरीके से नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन वो यहाँ पर इसको इंप्लीमेंट कर रहा है। अभी यहाँ पर अलग अलग रीजन में अलग अलग तरीके के अवेयरनेस फैलाई जा रही है। पर्पज तो बेसिकली वही है कि अवेयरनेस फैलाना और कवरेज करना सारे डिपार्टमेंट को। सारे डिपार्टमेंट जब मैं बोल रहा हूँ आप लोगों से तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर बहुत सारे ऐसे हैं जो पीएसयू है, जिसको पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग अगर आप लोग बोलते हैं। इसी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट की अलग अलग डिपार्टमेंट, अलग अलग मिनिस्ट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। हमारे देश में जो बैंकिंग सिस्टम है, सोचो अगर उस पर एक भी अटैक हो गया तो सारा बैंकिंग सिस्टम यहाँ पर ठप हो जाएगा। तो उसके ऊपर हम लोगों को काम करना पड़ेगा। अपनी कंट्री की जो आईटी ऑफिशियल हैं उनको इस लेवल पर ट्रेन करना पड़ेगा कि अगर कोई भी इशू आता है तो उसके साथ में कैसे आप लोगों को टैकल करना है। तो ट्रेनिंग की दी क्यों जाती है, इसका बेसिक पर्पज होता है कि लोगों को इंपावर किया जाता है ट्रेनिंग से। आप लोग देखो, कोशिश ये की जाती है कि जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनको जूडो कराटे सिखा दिए, ताकि कल को कोई भी किसी भी तरीके से बदतमीजी काटे, अपने सेल्फ डिफेंस को तो कम से कम वो कर सकें, अपने आप को उस तरीके से तो टैकल कर सकें। हर टाइम मम्मी पापा भाई बहन थोड़ी ना साथ में रहेंगे। तो लोगों को हमेशा कोशिश करो कि उनको अपने ऊपर, अपने पैरों पर खड़ा होना सिखाओ। आप लोग कोई छोटा भाई बहन भी है ना, उसको हमेशा इतनी सपोर्ट दो ताकि वो आप लोगों के ऊपर बस डिपेंडेंट ना हो सके। क्योंकि अगर वो डिपेंडेंट हो गया ना और खुदा ना खास्ता किसी दिन किसी को कुछ कुछ हो गया तो भाई साहब वो टूट जाना है, वो बर्बाद हो जाना है। तो इसलिए किसी को भी अपने ऊपर डिपेंडेंट मत बनाओ। जो भी आप लोगों के साथ में रहता है या फिर काम करता है उसको इतना रखो कि आप लोग उसकी जिंदगी में से हट भी जाओ एक बार को, उसका सर्वाइवल चलता रहे, वो गिरे ना कभी भी। ये ये कोशिश आप लोगों को हमेशा करनी है। ये अपने दोस्तों के साथ में भी आप लोग कर सकते हैं, अपने बच्चों के साथ में, अपने छोटे भाई बहन के साथ में, ये पेरेंट्स भी कर सकते हैं। बच्चों को कभी भी अपने ऊपर डिपेंडेंट मत बनाओ। कोई काम करना है, कहीं पर जा रहे हो बाहर, तो पहले उनको आगे करो कि जाओ बेटा तुम ये काम करो, ठीक है। जैसे मान लीजिए बाहर जा रहे हैं कहीं आप लोग खाना खाना रेस्टोरेंट में जाके, तो उनको बोलो चलो बिल लेकर आओ, ठीक है। ये सारी छोटी छोटी चीजें हैं, उनको बोलना सिखाओ। बहुत सारे बच्चे इसमें झिझकते हैं, मैंने देखे हैं बहुत सारे ऐसे दोस्त भी थे स्टार्टिंग में कि उनको शर्म आती थी कि नहीं यार चलो तुम ही कर लो चल गया, ठीक है। मतलब इस तरीके भी लोग हैं आप लोग, और वो उनकी एज काफी अच्छी खासी रहती है क्योंकि उनको उस चीज में शर्म आती है। कहीं पर एक दो शब्द इंग्लिश का बोलना पड़ जाए, अरे नहीं इंग्लिश बोल रहे तो भाई साहब हिंदी में बोलो सामने वाले को, किसने बोला है कि इंग्लिश में आप लोगों को बोलना है, हिंदी में बोलो सामने वाले को जाकर, नहीं समझ में आ रहा तो उसकी प्रॉब्लम है, ठीक है। अगर आप लोग इंग्लिश नहीं बोल पा रहे हो, पर लेकिन इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज बैरियर नहीं होना चाहिए यहाँ पर, वो तो एक अलग चीज़ है, वो आपके हाथ में नहीं है, चलो थोड़ी देर के लिए आप लोग उसको इंप्रूव करोगे, पर लेकिन हेजिटेशन तो आप लोग के हाथ में है ना, उसको तो आप लोग निकाल सकते हो। नीचे आंसर लिखने में हेजिटेशन हो रही है, यहाँ तो यार कोई आप लोगों को सजा भी नहीं दे रहा है। ऐसा है आप लोगों की आप लोगों ने गलत आंसर दे दिया कि आज के बाद में इस लेक्चर, इस यूट्यूब चैनल के ऊपर कोई लेक्चर नहीं देख पाएगा, उसको ब्लैक लिस्ट डाल दिया। बोला है मैंने हमेशा ये बोला कि कोई माँ के पेट से सीख के नहीं आता है, पर लेकिन आप लोग उस चीज़ को समझते नहीं हो। बहुत कम बच्चे ऐसे हैं जो पार्टिसिपेट करते हैं, लेक्चर देख रहे हैं अस्सी नब्बे हजार लोग और पार्टिसिपेट कर रहे हैं कितने, पाँच सौ, सात सौ, एक हजार लोग, पंद्रह सौ लोग ओनली। तो इससे पता चलता है कि जागरूक नहीं है आप लोग अपनी चीज़ों को लेकर, डर रहे हैं, झिझक रहे हैं, इन चीज़ों से थोड़ा बाहर निकलो। और ये हर जगह पर आप लोग इंप्लीमेंट कर सकते हो। किसी भी चीज़ को पहली बार करने में डर लगता है, पर लेकिन जैसे उस चीज़ को आप लोग करना स्टार्ट कर दोगे तो आप लोगों के अंदर का हेजिटेशन खत्म हो जाएगा और आप लोग वो काम करना स्टार्ट कर दोगे। पर लेकिन इसमें आप लोगों को समझनी पड़ेगी चीज़ें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई जो कि आप लोग जिंदगी में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ में गवर्नमेंट के इनिशिएटिव है ये बहुत सारे, जो मैं आप लोग कई बार बता चुका हूँ कि गवर्नमेंट क्या क्या इनिशिएटिव लेकर चलती है। पहला तो यही है, डिटेल में बताया मैंने, साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव, साइबर स्वच्छता केंद्र, ऑनलाइन जो cyber crime report port, reporting portal देखने को मिलेगा, आई फोर सी, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बात की जा रही है बेसिकली यहाँ पर ये Indian Indian cyber Indian cyber crime coordination centre, I C four होना चाहिए यहाँ पर ये, ठीक है, आई सी फोर, ठीक है, क्योंकि सी चार है यहाँ पर, ठीक है, तो इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना। नेशनल जो critical information infrastructure protection centre हो गया, इसी के साथ में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट हो गया यहाँ पर, ये आप लोगों के सामने है। साइबर सिक्योरिटी के इंसिडेंट देखकर ना आप लोग हैरान हो जाओगे। 2015 में ओनली ये थे, 20 में कोविड नाइनटीन के टाइम पर आप लोग देखो भाई साहब ग्यारह लाख अट्ठावन हजार दो सौ आठ साइबर सिक्योरिटी के इंसिडेंट देखने को मिले 2019 में और 2020 में कंपेयर देखो आप लोग, ठीक है, तीन गुना लगभग चार से मल्टीप्लाई कर दो, तीन चौक बारह, इतना मोटा मोटे तौर पर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, इतना ज्यादा अभी ये देखने को मिला। कोई पूछने लगे आप लोगों से कि साइबर सिक्योरिटी के इंसिडेंट अभी क्यों बढ़े, रीजन है यार उसका, सारी चीजें ठप हो गई थी, सब कुछ ऑनलाइन चल रहा था, ऑनलाइन लोग कर तो रहे हैं चीजें पर लेकिन जागरूक ही नहीं है, अवेयरनेस ही नहीं है उनके अंदर में, तो इसलिए बहुत सारे लोग यहाँ पर ठगे भी गए, बहुत सारे लोगों का बेवकूफ भी बनाया गया, क्योंकि जागरूकता जो अगर नहीं होगी तो वहां पर अंधकार देखने को मिलेगा और जहां अंधकार रहेगा वहां पर दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो ये सिचुएशन से आप लोगों को निपटना है, तो ये चीजें आप लोगों को समझनी है। तो जो भी बातें बताई हैं इस पर्टिकुलर आर्टिकल के बारे में, बहुत ही बेहतरीन सारी बातें हैं। एक आंसर राइटिंग भी अगर आप लोग लिखना चाहे तो इसके ऊपर आप लोग एक अच्छा सा आंसर भी लिख सकते हैं, जो कि एग्जाम में आप लोग एक अच्छा आंसर दे सकते हैं।
पहले तो एक क्वेश्चन है जो कि आंसर देना है, ढाई सौ शब्द में दे सकते हैं अगर आप लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं, और डेढ़ सौ शब्द में दे सकते हैं अगर State PSC की तैयारी कर रहे हैं। वैसे UPSC में डेढ़ सौ और ढाई सौ शब्द दोनों तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बात की जा रही है साइबर सिक्योरिटी जो मेजर हमारे देश में हो रहे हैं अटैक, उनको रिड्यूस करने के लिए क्या-क्या मेजर्स लिए जा सकते हैं, क्या-क्या जो है एक तरीके से कदम उठाए जा सकते हैं। तो जो भी आप लोगों को अभी यहाँ पर बताए, ये सारे जो मेजर्स मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताए कि क्या इनिशिएटिव है यहाँ पर, इसी के साथ में यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर ये प्रोग्राम जो है वो आगे चल रहा है, कौन-कौन से गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें अभी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई हैं, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को यहाँ पर मैंने कई सारी चीज़ें और भी बताई, जैसे कि यहाँ पर अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को समझाई। तो सारी चीज़ें नोट्स की फॉर्म में आप लोगों को मिल जाती हैं, अच्छे से आप लोग पढ़ के एक प्यारा सा आंसर आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। आंसर दोगे ना, इतना तो एक्सपेक्ट कर सकता हूँ ना। <laughs> आंसर जरूर लिखा करो यार, लिख कर ही सीखोगे। कोई नहीं है ऐसा कि जो बचपन से ही सीख कर पैदा हुआ हो, हाँ ब-, पेट से ही कि हाँ ऐसा बिल्कुल आते उसने शानदार आंसर लिख दो, तो डरना नहीं है, ठीक है। डरना मना है और डर के आगे जीत है। छोटा सा क्वेश्चन है और मैं आशा करता हूं कि इसका आंसर आप लोग काफी आसानी से दे भी सकते हैं। यहाँ पर बात की जा रही है कि आप लोगों को साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव के बारे में बात की जा रही है। बोला जा रहा है कि ये लॉन्च किया गया ministry of information, ministry of electronics and information technology के द्वारा 2018 में। एम क्या है, अवेयरनेस फैलाने के लिए वो सारी बातें यहाँ पर बोली जा रही हैं, एक तरीके से ऐसा आप लोग समझ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं कि अवेयरनेस फैलाना, वो सब चीज़ें। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है आप लोगों को ये बताना है, ठीक है। तो देखा जाए तो यहाँ पर अगर ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया ओनली टू, सी में बोला गया बोथ और डी में बोला गया नन ऑफ द अबोव। तो सही आंसर आप लोगों से नहीं पूछा गया, ध्यान से देखिएगा, इनकरेक्ट पूछा गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग चीज़ों को समझ सकते हैं। और मैंने आप लोगों को बोला कि यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट, पीएसयू, सही, ये सारी इनके गवर्नमेंट के काम यहाँ पर वो काम करेंगे। मैंने कहीं भी आप लोगों को अगर ध्यान से आप लोग देखोगे, यहाँ पर प्राइवेट पार्टी नहीं बोला कि आईटी इंडस्ट्री यहाँ पर आकर इस तरीके से मेजर पार्टिसिपेट कर रही है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, इसका एम यही है कि एक तरीके से यहाँ पर मेजर्स लिए जा सके, हमारी कंट्री में ट्रेन करना जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है, और गोल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर, बी हो गया, क्योंकि ये इनकरेक्ट है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं। 2018 में पूछा गया यहाँ पर वानाक्राई के बारे में, वानाक्राई इसी के साथ में कुछ शब्द हैं, ठीक है। पेटिया, ये नेक्स्ट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये है इटरनल ब्लू। ये सारे जो भी आप लोगों के सामने हैं ये कई बार न्यूज में देखने को मिलते हैं। बोला यह गया कि न्यूज में देखने को मिलते हैं, पर ये है क्या? तो यहाँ पर एक्सोप्लानेट है, दूसरा यहाँ पर बोला गया यहाँ पर ये क्रिप्टो करेंसी है, साइबर अटैक है, या फिर यहाँ पर ये मिनी सैटेलाइट है। तो अभी आर्टिकल जो डिस्कस कर रहा हूँ, अगर कॉमन सेंस लगाओगे उसके हिसाब से तो ये हो गया साइबर अटैक। अलग अलग नाम दिए जाते हैं ताकि उसको अंडरस्टैंड कर सकें। जैसे कोरोना को स्टार्टिंग में चाइनीज वायरस बोला डोनाल्ड ट्रंप ने, ठीक है, फिर बाद में बोला कि नहीं कोरोना बोल देते हैं। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो ये कुछ नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन तो मैं पता नहीं कितनी बार आप लोगों को अटेम्प्ट करा चुका हूं जब भी सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं। आज आप लोगों को इसका आंसर देना है। अगर बात करें कहीं पर भी कोई पर्टिकुलर साइबर अटैक हुआ है, कोई एक ऐसा इंसिडेंट हुआ है, रिपोर्ट किया गया कोई, तो कहां कहां पर आप लोग उसको जाकर रिपोर्ट कर सकते हैं। बोला गया सर्विस प्रोवाइडर को, डेटा सेंटर को और बॉडी कॉर्पोरेट को।
तो आंसर क्या है? Only one, one on two, three या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो आंसर क्या है सही? क्योंकि कोई भी दिक्कत होती है तो सारे पार्टिसिपेट करेंगे वहां पर, ऐसा नहीं है कि एक पार्टिसिपेट करेगा वहां पर। तो आंसर यहाँ पर इसका डी हो जाएगा। तो आप लोगों को इस तरीके से आर्टिकल तैयार कर रहे हैं। अब यहाँ पर क्या क्या हो गया, एक आंसर राइटिंग का क्वेश्चन भी हो गया इस आर्टिकल से रिलेटेड। इसी के साथ में आप लोगों को अलग अलग क्वेश्चन भी आप लोग अटेम्प्ट करा दिए, UPSC ने पूछा हुआ भी और फ्रेम किया हुआ क्वेश्चन भी। अब इस टॉपिक से कोई क्वेश्चन आएगा एग्जाम में छुट पाएगा क्या? तो इस तरीके से टॉपिक को तैयार करना है, ठीक है। कहीं भी कोई कंफ्यूजन हो तो बताना जरूर, टॉपिक को प्रॉपर में तैयार करके जाना है। फीडबैक जरूर देना यार, जैसा भी लगता है आप लोगों को, अगर पसंद नहीं आता तो बताना सर ये दिक्कत है उसको सुधार दो, और अगर अच्छा लगता है तो लाइक या डिसलाइक कर कर बता सकते हैं आप लोग, जहां पर भी चीज़ें आप लोगों को लगती है, ठीक है। फीडबैक जरूर दिया करो, ओके। दोस्तों एक स्कीम मैं यहाँ पर इस आर्टिकल में आप लोगों की तैयार करवाने जा रहा हूँ। ये स्कीम खासकर उन राज्यों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कोस्टल एरिया के राज्य हमारे पड़ते हैं, जैसे कि गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। तो टोटल नौ ऐसे राज्य हैं जो कोस्टल एरिया में पड़ते हैं। तो ये उन लोगों के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो इन कोस्टल एरिया से आते हैं। डायरेक्ट स्टेट बेसिस में क्वेश्चन आप लोगों का बन जाएगा। पर स्कीम एक ऐसी चीज़ होती है जिससे किसी भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। ऐसा नहीं कि इस स्टेट की है ओनली, ये कई सारे राज्य की हो गई एक तरीके से। और इसमें दो तरीके की स्कीम भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, सेंट्रल सेक्टर स्कीम और सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम। तो इसलिए यहाँ पर ये आर्टिकल और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है, खुद पीआईबी यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, जो कि गवर्नमेंट का एक काफ़ी एक विश्वसनीय सोर्स है, वहाँ से ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है। गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चन बने तो पता होना चाहिए। एक स्कीम है हमारे देश में जो कि मछली पालन से रिलेटेड है, इसको बोलते हैं प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। मत्स्य मतलब मछली पालन आप लोग बोल सकते हैं। तो अभी यहाँ पर इसकी सेकेंड एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई। तो यहाँ से आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो मैं आप लोगों के लिए निकाल कर लाया हूँ, जहाँ से बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को जानने को मिलेगी। आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ से UPSC के लिए जो क्वेश्चन है जो मेंस का, वो भी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। जो प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो भी आप लोगों के लिए यहाँ पर प्रस्तुत किए जाएंगे। तो आर्टिकल को टकटकी लगाकर देखेगा, फिर मत बोलना क्वेश्चन कहाँ से आ गया, क्योंकि मैं अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ूंगा। तो आप लोगों को भी उसी लेवल पर पार्टिसिपेट करना है। पहले ये वाली स्लाइड आप लोग एक बार देखो। हमारी कंट्री में टॉप फाइव जो फिशरी स्टेट है, यानी कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा फिशरी जो है यानी कि मछली का पालन आप लोगों को देखने को मिलता है, तो उसमें आप लोगों को सबसे ज़्यादा टॉप पर आंध्र प्रदेश देखने को मिलता है, फिर वेस्ट बंगाल, फिर गुजरात, फिर केरला, फिर तमिलनाडु। ये टोटल प्रोडक्शन आप लोगों को यहाँ पर दिखाया गया है जो कि आप लोगों के सामने है। अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछा है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो फिश प्रोडक्शन है वो किस कंट्री में आप लोगों को देखने को मिलता है, अगर कंट्री वाइज आप लोगों से पूछा जाए तो हमारा देश जो है वो आप लोगों को दूसरे नंबर पर देखने को मिलेगा, यानी कि हमसे भी ऊपर कोई है। जी हाँ, हमसे भी ऊपर कोई है जिसने हमारी नाक में दम कर रखा है, और वो है चाइना। तो चाइना दुनिया में सबसे सॉरी सबसे ज़्यादा फिश प्रोडक्शन करता है। इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न भी है, उसके पीछे रीज़न है। रीज़न क्या है कि हम लोग अपने एरिया में रहना पसंद करते हैं, हम ईमानदार टाइप के लोग हैं, पर ये एक बहुत ही ज़्यादा एक बिगड़ेल बच्चा है जो कि दूसरे के एरिया में जाकर बदतमीजी काटता है। साउथ चाइना सी में एक नाइन डैश लाइन है, ये पर्टिकुलर एरिया को अगर आप लोग काउंट करोगे, यहाँ पर वियतनाम इधर यहाँ से होता हुआ, ये बोलता है सारा एरिया मेरा है, यानी कि दूसरों की भी मछलियाँ ये खुद ही पकड़ कर खा जाता है। तो ये इसकी सबसे बड़ी बदतमीजी आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसीलिए साउथ चाइना सी में जितनी भी कंट्री हैं भाई साहब वो इससे इतना चिढ़ती हैं कि अगर ये मिल जाए तो नहीं कहते, आप लोगों ने देखा होगा जो एक कॉलेज टाइम में खासकर नहीं कई बार किसी का बर्थडे होता था तो उसको उठा उठा कर पटका करते थे <laughs> वही चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये इसकी बदतमीजी की पराकाष्ठा जो है वो कई बार पार होती नजर आती है। चलिए ये तो हो गई अलग बात है जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है। बाकी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना ये हमारे देश में इसलिए भी इंट्रोड्यूस की गई थी कि हम लोग चाहते थे अपने देश को आत्मनिर्भर बनाना। ये शब्द ही अपने आप में बड़ा मुझे बड़ा अच्छा लगता है, एक जो नाम दिया गया आत्मनिर्भर भारत, यानी कि अपने ऊपर निर्भर भारत, किसी और के ऊपर हम लोग निर्भर नहीं है। तो इसके चलते यहाँ पर एक इंश्योरेंस कवर भी दिया जा रहा था, फाइनेंशियल असिस्टेंस भी था और कई सारी फैसिलिटी थी जैसे किसान क्रेडिट कार्ड। ये तीनों शब्द जो मैंने बोले हैं अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार और सुन लीजिए। इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है, कोई दिक्कत आ जाए तो उस टाइम पर आप लोग क्या कर सकते हैं, आपका जो भी खर्चा हुआ है उसको रिकवर किया जा सकता है इंश्योरेंस की हेल्प से, ठीक है। दूसरा है फाइनेंशियल असिस्टेंस, यानी कोई दिक्कत आ जाए तो गवर्नमेंट भी यहाँ पर आप लोगों को कुछ पैसा सपोर्ट प्रोवाइड करा सकती है। तीसरा किसान क्रेडिट कार्ड, यानी कि मछली पालन को भी यहाँ पर एक तरीके से ऐसा है जैसे किसान अपने खेतों में खेती करते हैं, ऐसे ही मछली पालन भी एक एग्रीकल्चर एक्टिविटीज की तरीके से काउंट की जा रही है और उसके लिए किसान क्रेडिट कार्ड जो है वो इशू किया जा रहा है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट बात है अपने आप में। इसी के साथ में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, ये जो स्कीम है ये एक बड़ी स्कीम है प्रधानमंत्री मत्स्य योजना, ठीक है। पर लेकिन इसके अंदर में आप लोगों को दो कंपोनेंट देखने को मिलेंगे, सेंट्रल सेक्टर स्कीम और सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम। सेंट्रल जो सेक्टर वाली बात है उसको बोलते हैं कि पूरा पैसा सारा जो भी होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, यानी कि आप लोग ये बोल सकते हैं कि घर में जैसे कि बाबा दादी मम्मी पापा और आप लोग हैं भाई बहन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कंडीशन निकल के आई तो सेंट्रल सेक्टर का मतलब है कि सारा पैसा जो है वो मम्मी पापा खर्च करेंगे या फिर बाबा दादी खर्च करेंगे, आप लोगों को कुछ खर्च नहीं करने हैं। पर लेकिन जब सेंट्रल स्पॉन्सर्ड की बात आ जाएगी तो उसमें वो कुछ पैसा वो देंगे, आप लोग कुछ अपना काम करना है, थोड़ा सा आप लोग अपने पास से डालेंगे और आप लोग उस काम को कर लेंगे। तो ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि मम्मी पापा या बाबा दादी उन्होंने एक तरीके से अपना सपोर्ट दिया और आप लोगों ने अपना काम निकाल लिया। तो ये बेसिकली इस तरीके से आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात तो यही है कि जो कोस्टल एरिया के राज्य हैं हमारे देश में वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर वो इसी चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। अगर इस चीज़ में उनको सपोर्ट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा तो दिक्कतें हो जाएगी।
एक तो गुजरात से पाकिस्तान की साइड में और यहाँ पर तमिलनाडु से श्रीलंका के साइड में दो ऐसे एरिया हैं जहाँ पर काफ़ी इशू यानी काफ़ी दिक्कतें रहती हैं जो हमारी फिशर कम्युनिटी है उनको लेकर, तो उसको भी एक सपोर्ट प्रोवाइड कराने की कोशिश की जाती है जब जब दिक्कत रहती है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कई सारे साइक्लोन आते हैं, यानी कि बड़े बड़े समुद्र की तूफान आते हैं। इवन 2004 में तो आप लोगों ने सुना भी था कि यहाँ पर काफ़ी बड़ी सुनामी आई थी। उसी 2004 में जब सुनामी आई, जब तक सर पे कोई आकर नहीं बैठता है तब तक हम लोग पढ़ना स्टार्ट नहीं करते हैं। सेम यहाँ पर सुनामी आई तब हम लोग सुधरे और हम लोगों ने पहली बार देश के अंदर में डिजास्टर मैनेजमेंट जैसी अथॉरिटी बनाई। उससे पहले हम लोगों ने सोचा भी नहीं था कि ऐसा कुछ होना भी चाहिए। लग रहा था चल रही है बाढ़ वाड़ी तो आती है, दो चार लोग मर जाते हैं, क्या जा रहा है, इतना इतना तो चलता रहता है। इंसान की ज़िंदगी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी कंट्री में इसको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है। किसान सुसाइड कर रहे हैं, इस डेटा को पब्लिश भी नहीं किया जाता है ताकि लोगों को पता ना चल जाए इतने सारे किसानों ने सुसाइड कर लिया। ऐसी सिचुएशन है जो कि बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से खतरनाक चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इन चीज़ों के ऊपर काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है अगर सिचुएशन को थोड़ा सा सुधारना है। तो ये एक तरीके से कहीं ना कहीं सोचने के लिए मजबूर करते हैं कि हम लोग किस डायरेक्शन में काम कर रहे हैं। इसी के चलते एक छोटी सी न्यूज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस आर्टिकल के बीच में, जो कि आप लोग समझ पाएंगे। हमारी कंट्री में जब कोविड नाइन्टीन आया, कोविड नाइन्टीन ने जब यहाँ पर दस्तक दी, उस टाइम पर बहुत सारे लोगों की डेथ हुई। उसमें बहुत सारे हेल्थ वर्कर थे, उनकी भी डेथ यहाँ पर हुई। इस डेटा का किसी को पता नहीं था कि हमारे देश में नौ सौ चौहत्तर हेल्थ वर्कर की डेथ हो गई है। पता कैसे चला? आरटीआई डालकर पता चला। और वो भी आरटीआई डालकर ये नहीं पता चला कि इतने लोगों की डेथ हो गई है। आरटीआई डालने से ये पता चला कि इंश्योरेंस जो कंपनीज है उन्होंने इतने सारे लोगों को इंश्योरेंस दिया है, क्योंकि उस टाइम पर यह बोला गया था कि प्रधानमंत्री जो गरीब कल्याण योजना और कई सारी और स्कीम लॉन्च की गई थी कि अगर किसी भी पर्टिकुलर पर्सन की डेथ हो जाती है हेल्थ वर्कर की कोविड नाइन्टीन के टाइम पर, उसको 50 लाख रुपए का यहां पर सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। याद रखिएगा कौन सी स्कीम है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। एक और स्कीम आप लोग याद रखते हैं यहाँ पर ये, ठीक है। इसमें यह बोला गया कि कोई भी हेल्थ वर्कर की अगर डेथ होती है तो 50 लाख रुपए का उसको कवर प्रोवाइड कराया जाएगा। तो यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज जो मुझे लगी देखने में, मतलब जो अंदर से थोड़ा सा नहीं दुखी करने वाली है, वो ये है कि हम लोगों को डायरेक्ट नहीं पता कि हमारे देश में कितने सारे हेल्थ वर्कर की डेथ हो गई है। हमको ये चीज पता चलती है एक पर्टिकुलर एक आरटीआई के थ्रू, और आरटीआई के थ्रू भी ये नहीं पता चलता है कितने लोगों की डेथ हो गई है, वो कोई नहीं बता रहा है। ये बताया जा रहा है कि इतने लोगों को इंश्योरेंस मिला है, इसका मतलब इतने लोगों की डेथ हो गई है। समझ रहे हैं आप लोग कहां जाकर ये पूरा कंडीशन बैठ रही है। डायरेक्ट फिगर होनी चाहिए पब्लिक में, इतने लोग हेल्थ वर्कर थे जो सपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं उनकी डेथ हो गई, इनको यहां पर इंश्योरेंस दिया गया। तो यहां पर ये चीजें इंसान को आरटीआई से पता चल रही हैं, और वो भी आरटीआई से ये पता चल रहा है कि इनको इंश्योरेंस दिया गया तो इसका मतलब इनकी डेथ हो चुकी है। तो ये दुर्भाग्य देखने को मिलेगा आप लोगों का जो यहां पर सामने निकल कर आ रहा है, जिसके बारे में हम लोगों को काम करना काफी जरूरी है।
तो यहाँ पर ये तो सितंबर की बात हो गई, अगस्त की और फरवरी की ऐसे ऐसे डेटा जब सामने निकल कर आए तो तब पता चला कि कितने सारे लोगों की यहाँ पर डेथ हुई है। तो ये एक एक्स्ट्रा टॉपिक है अलग से, जो कि आप लोग समझिएगा इसको, इसके अंदर नहीं है, कभी बोलो यहाँ से कहाँ से आ गया, बस बताने की कोशिश यहाँ पर ये कर रहा हूँ कि ऐसे ऐसी सिचुएशन भी देखने को मिलती है। तो ये स्कीम और ये जो क्या इंश्योरेंस कवर है, ये थोड़ा सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। तो इंश्योरेंस जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये भी आप लोग यहाँ पर इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों पर काम किया जा रहा है, तो यहाँ पर एक सपोर्ट प्रोवाइड कराई जाती है, तो फाइनेंशियल असिस्टेंस भी देखने को मिलता है, सेंटर असिस्टेंस, इसी तरीके से यहाँ पर और असिस्टेंस प्रोवाइड कराया जाता है जो अलग अलग फील्ड में यहाँ पर इस तरीके से काम करते हैं। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर जब कोई ऐसी चीज़ें होती है, आप लोगों ने देखा होगा इंश्योरेंस ले लिया, मेडिकल हेल्थ इंश्योरेंस कोई, कई बार तो पैसा नहीं मिलता है, कहता है इलाज करवा लो उसके बाद में जाकर क्लेम कर लेना। ये एक ऐसी चीज़ है कि सामने वाले ने इंश्योरेंस इसीलिए लिया था कल को उसके पास में पैसा ना हो, ताकि वो अपनी ज़िंदगी को उस टाइम पर सेव कर सके जब उसके पास में पैसा ना हो। और तुम क्या कह रहे हो कि पहले इलाज करवा लो फिर पैसा ले लेना। अरे इतना पैसा होता तो तुम्हारे पास आते ही क्यों? ये चीज़ें जो हैं ये काफ़ी ज़्यादा मुझे एक, एक तरीके से लो लेवल की, लो दर्जे की चीज़ें दिखाई देती हैं जिसके ऊपर काम करना है। फिशरी सेक्टर के बारे में अभी अगर आप लोगों से बात करूं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमारे देश में अभी ये माना जा रहा है कि 14.3% का इसके अंदर ग्रोथ देखने को मिला 2019-20 से 2021 तक। इसी के बेस पर दुनिया में हम लोग दूसरे नंबर पर सबसे ऊपर आ गए। पहले हम लोग तीसरे नंबर पर थे, हमसे ऊपर इंडोनेशिया माना जाता था, चाइना तो टॉप पर ही है पर हमसे ऊपर इंडोनेशिया था। तो ये आप लोग याद रखते हैं। कई सारी कंट्री ऐसी हैं लगभग जहां पर चीज़ें जो हैं एक्सपोर्ट की जाती हैं, जैसे कि चाइना हो गया, थाईलैंड हो गया, जापान हो गया, ताइवान हो गया, यहाँ पर तुनीशिया हो गया, यूएसए, हांगकांग, कुवैत। तो बहुत सारे ऐसे देश आप लोगों को देखने को मिलेंगे जहां पर बहुत सारा एक्सपोर्ट हमारे देश की साइड से भी यहाँ पर आप लोगों को नजर आता है। तो ये जो स्कीम है इसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें रखिएगा याद। अभी रिसेंटली अगर कुछ इंक्रीमेंट के बारे में बात करें, जैसे कि तमिलनाडु, गुजरात और केरला में कुछ फिगर है 2019 का कि ये इंक्रीमेंट देखने को मिला। लैंडिंग जो एरिया है वहां पर बात करें तो ये डेटा दे रखा है कुछ, जहां कमी हुई यहां पर लैंडिंग्स में, वो आप लोगों को महाराष्ट्र, गोवा और केरला देखने को मिलेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जो मछली पकड़ना और मछली एक तरीके से इनकी खेती करना, एक नर्सरी लगाना, ये एक तरीके से बोल सकते हैं कि हमारे देश में ब्लू रिवॉल्यूशन के भी पार्ट है। ब्लू रिवॉल्यूशन क्या है, हमारे देश में किस तरीके से हम लोग पानी का इस्तेमाल करके अपनी एक कंट्री में बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करा सकते हैं और इसके नाम पर हम लोग कितना शानदार तरीके से डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो ये आप लोग प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना इसी के साथ में कनेक्टेड भी आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, निसरो का जो नाविक सिस्टम है उसको इस्तेमाल कर कर एक्सप्लोर किया जा रहा है कि कहां कहां पर फिश प्रोडक्शन जो है वो अच्छी देखने को मिलेगी। ये भी काफी अच्छी बात है। इसके बेस पर टारगेट रखा गया कि 2024-25 तक का हम लोग 1 लाख करोड़ जो फिशरी एक्सपोर्ट करने वाले हैं आने वाले टाइम पे। इसके चलते यहाँ पर सागर मित्रा और फिश फार्मर जो प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जो है उनको मिलाकर काम किया गया ताकि आने वाले टाइम में सिचुएशन को और अच्छे लेवल पर हम लोग ले सकें।
यानी कि एक इंसान के बस की एक सारी चीज़ें करना नहीं होता है, पर वो इंसान कई सारे लोगों को मिला ले। जैसे मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि जो भी आप लोग काम करते हो, यहाँ से पढ़ते हो, सीखते हो, वो या तो किसी को आप लोग पढ़ा दो या किसी को कुछ बातें आप लोग सिखा दो। आप लोगों ने जो भी सीखा, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मान लीजिए मैंने आप लोगों को बताया, साइबर अटैक के बारे में मैंने कुछ चीज़ें आप लोगों को मान लीजिए बताई, तो इसी के साथ में किसी के साथ में कुछ फ्रॉड हो गया उसके बारे में बताया, तो ये बातें आप लोग अपने घर वालों को भी बता सकते हो कि हाँ ऐसे ऐसे होता है, थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उन इंसानों को बता सकते हैं जो इन लोगों से ज़्यादा अवेयर नहीं है। तो ये क्या हो गया, मैंने आप लोगों को बताया, आप लोगों ने और जाकर दो दो चार चार आदमी को बता दिया। सोचो कि एक इसी प्लेटफॉर्म से कितने सारे लोगों को हम लोग अवेयर कर सकते हैं। पर लेकिन सबसे बड़ी बात ये होती है इंसान मैक्सिमम इतना स्वार्थी है, वो अपने बारे में सोचता है, ठीक है अपना फायदा हो गया सही है, औरों के बारे में क्या सोचना है। तो स्वार्थी मत बनो यार, थोड़ा सा जिंदगी में ऐसी भी चीज़ें रखो, लेकर क्या जाओगे यहाँ से, जरा सी देर में ज़िंदगी निपट जाती है। तो कोशिश करो अगर किसी की हेल्प कर सको सौ दो सौ ग्राम, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिश सेक्टर जो है हमारे देश में ये एक ग्लोबल लेवल का है, जैसा मैंने अभी आप लोगों को बताया। अभी यहाँ पर बोला गया कि सेकंड लेवल पर हम लोग पहुंच चुके हैं। वैसे दो चीजें आप लोग देखिएगा, दो चीजें यहाँ पर कंप्लीट प्रोडक्शन में अगर आप लोग बात करें तो हम लोग अभी भी यहाँ पर जो ग्लोबल लेवल पर थर्ड नंबर पर देखने को मिलेंगे, चाइना, इंडोनेशिया, INDIA. पर लेकिन एक्वाकल्चर प्रोडक्शन के बारे में अगर बात करें, एक्वाकल्चर मतलब अपने आप एक माहौल बनाकर फिशरी का उत्पादन करना, ठीक है, तो यानी कि एक तरीके से ना खेती करना एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं जो मछलियों की, उसमें हम लोग सेकंड नंबर पर आप लोगों को नजर आएंगे। हमारी कंट्री में दुनिया का लगभग दस प्रतिशत के करीब आप लोगों को ग्लोबल फिश डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। ये इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। वर्ल्ड फिशरी डे यहाँ पर इक्कीस नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, ये इसी के चलते ताकि इसके बारे में अवेयरनेस फैलाई जा सके। अभी मैंने बताया कि हमारी कंट्री में एक्सपोर्ट के बारे में बात की जा रही है वन लाख के करीब यहाँ पर दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक, तो उसके चलते बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड कराना जरूरी है, जिसमें से यहाँ पर एक तरीके से लोगों को अवेयर कराना, खासकर जो फिशर कम्युनिटी है, ठीक है, उनको एक सपोर्ट प्रोवाइड कराना, उनको एक इंश्योरेंस प्रोवाइड कराना, किसान क्रेडिट कार्ड देना यहाँ पर, और इसी के साथ में यहाँ पर अगर कल को चलकर कोई सुनामी, कोई एक साइक्लोन, कोई बाढ़, इस तरह की कंडीशन बनती है तो उस टाइम पर उनको एक सपोर्ट प्रोवाइड कराना, तभी जाकर ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम लोग सुधार पाएंगे, वरना बहुत सारी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट जो आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, फिशरी सेक्टर जो है यानी कि जो मछली पालन वाला जो एरिया है हमारे देश में आज की डेट में जो है जो जीडीपी में लगभग वन प्रतिशत का ये सपोर्ट प्रोवाइड कराता है। आज़ादी के टाइम पर जीरो पॉइंट फोर जीरो था, तो कोई ज़्यादा बड़ा इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है, तो इसको और अच्छे लेवल पर लेकर हम लोग आ सकते हैं ताकि और अच्छे लेवल पर ये हमारी जीडीपी में सपोर्ट प्रोवाइड कराए। ये बहुत सारी कंट्री ऐसी हैं जो कि बहुत अच्छे से इसको लेकर चलती हैं और इसको सन, इसको बेसिकली एक तरीके से सनराइज सेक्टर बोला जाता है, यानी कि आने वाले टाइम में ये सेक्टर और ज़्यादा बढ़ेगा, लोग और ज़्यादा फोकस इसके ऊपर देने वाले हैं, ऐसी ये इंडस्ट्री में काउंट किया जाता है। तो एक्सपोर्ट को यहाँ पर बढ़ाने की बात की जा रही है और अच्छे लेवल पर, तो बहुत सारे काम जो है यहाँ पर किए जा रहे हैं।
ये आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। INDIA स्पेसिफिक बहुत सारे इनिशिएटिव भी हम लोगों ने लिए हैं कि कैसे कैसे चीज़ों को इंप्रूव कर सकते हैं, कोल्ड स्टोरेज बनाना, ठीक है, ताकि मछली मान लीजिए साउथ INDIA में किसी ने मछली जो है पकड़ ली, उसको दिल्ली में लाकर उस मछली को बेचा जा रहा है, कोई इंसान उसको दिल्ली में बैठा हुआ खा रहा है, केरला से या साउथ INDIA से आ रही है, तो सोचो यहाँ पर अगर आते आते सड़ गई, उसकी वजह से बीमारी देखने को मिल सकती है, बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं। तो कुछ ऐसी चीज़ों को लेकर चलना ताकि दिक्कतें भी देखने को नहीं मिले, तो ये बैलेंस बनाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है। ब्लू रिवोल्यूशन के बारे में मैंने आप लोगों को बताया, तो काउंट कर सकते हैं कि blue revolution aim at the doubling the income of farmers in the India but it faces several challenges. तो वो चैलेंजेस क्या हैं आप लोगों को ये बताना है, और गवर्नमेंट क्या क्या काम कर रही है इसके ऊपर वो भी आप लोगों को बताना है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाते हैं। देखिए मेरा जो पूरा टारगेट है आजकल ये है कि जो भी आर्टिकल आप लोगों को पढ़ाऊँ उसके एंड में एक आंसर राइटिंग क्वेश्चन भी आप लोगों को दूँ, ताकि आप लोग अगर मन करता है, जो पढ़ने वाले जो सीरियस हैं, जो बच्चे जो रेगुलर अच्छे लेवल पर अपना टाइम दे पा रहे हैं, वो चाहें तो इसको अच्छे लेवल पर लेकर चल सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंडेंट है, मेरा काम है प्रोवाइड कराना, पर लेकिन आप लोगों को आप लोगों को आकर बैठाकर लिखवाना, यार ये तो आप लोगों को मतलब कितना भी मैं बोल लूँ जब तक आप लोगों के अंदर से नहीं आएगा आप लोग नहीं करोगे, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा सोचा करो कि ये काम है आप लोगों का, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी है। जैसे मैं अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी मानता हूँ, ये लेक्चर लाना मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, और रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ मुझे इसमें मजा भी आता है। तो आप लोग भी इसी तरीके से अपनी पढ़ाई पर फोकस कर सकते हैं, उसको रेस्पॉन्सिबिलिटी भी लें कि अपने मम्मी पापा के लिए कम से कम, और किसी के लिए नहीं तो आप लोगों को ज़िंदगी में कुछ इस तरीके से चीज़ें अचीव करनी है कि उनको दो पल की खुशी दे सको। तो ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, और इसको मज़े में इंजॉय करना वो एक, एक तरीके से आप लोग उसको अच्छे से अगर करोगे तो मज़े में करोगे, वरना फिर ऐसी चीज़ें रखी रह जाती हैं, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन है यहाँ पर, अटेम्प्ट करो। यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, कुछ स्टेटमेंट है और उनके बारे में बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर INDIA के अंदर में जो इनलैंड यानी कि जो जैसे जोड़ तालाब नहीं देखते हैं अंदर, उसमें फिशरी प्रोडक्शन जो है वो मोर देन द मेरीन जो फिश प्रोडक्शन यानी कि जो समुद्र के अंदर फिश प्रोडक्शन किया था उससे ज्यादा है, पहला बोला गया। ओनली कोस्टल एरिया जो हमारे हैं वो मेजर ब्रीडिंग यूनिट है यहाँ पर ऑर्नामेंटल फिशरी के बारे में, तो ये बात यहाँ पर की जा रही है। यानी कि अगर बात करें जो प्रजनन होता है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, फिशरी के बारे में, ब्रीडिंग सेंटर के बारे में, जो पालन किया जाता है, सजावटी जो एक तरीके सिस्टम है, ऑर्नामेंटल मतलब सजावटी, ठीक है, सजावटी जो एक चीजें होती हैं उसके बारे में बात की जा रही है। तो कोस्टल एरिया में आप लोगों को ज्यादा चीजें देखने को मिलेगी। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, ओ सॉरी इनकरेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है। ए में बोला गया वन, बी में बोला गया टू, सी में बोला गया बोथ और डी में बोला गया नन ऑफ द अबव. तो इनकरेक्ट आंसर क्या है अगर आप लोगों से पूछा जाए, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें इनकरेक्ट के बारे में जब बात करूंगा तो आप लोग सोच के कहोगे ऐसा नहीं हो सकता, ये गलत है।
तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि चीजें सोचता कैसे इंसान, होती कैसे है। तो याद रखिएगा यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोस्टल एरिया ही है आप लोगों को, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल ये भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे यहाँ पर, इसमें काफी आगे हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। और सारा का सारा डेटा ये आप लोगों के सामने है, ये पीआईबी का ही डेटा है यहाँ पर। ओर्नामेंटल फिशरी में यहाँ पर ये सारे राज्य आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। बाकी कोल्ड स्टोरेज के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। तो सारी आप लोगों के सामने है, ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, इसको हल्का सा आइडिया रखेगा, रटने नहीं है क्योंकि डेटा है यहाँ पर, ये ये डेटा आप लोगों से कोई नहीं पूछता है। एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन क्या है हमारे देश के टॉप, मैंने बताया था Thailand, UAE, Singapore, Hong Kong, China, Jordan, Taiwan, ठीक है। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो कुछ बेसिक चीजें होती हैं जो कि आप लोगों के माइंड में क्लियर रहेंगी, तो कभी भी कंफ्यूजन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर एक और क्वेश्चन, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। तो इसका बेसिक पर्पज क्या है उसके ऊपर यहाँ पर ये पूरा फोकस दिया गया कि एम क्या है। स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना और यहाँ पर देख लेना करेक्ट पूछा गया या फिर इनकरेक्ट पूछा गया। बात की जा रही है हार्नेसिंग फिश फिश पोटेंशियल, यानी कि एक क्षमता का दोहन करना, जो यानी कि जैसे मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोग जो है आसानी से बैठ के आठ से दस घंटे पढ़ सकते हैं। एक बच्चा कह रहा है कि नहीं सर मेरे से तो दो ही घंटे पढ़ा जाता है। इसका मतलब ये कि आप लोग अपनी पूरी क्षमता का दोहन ही नहीं कर रहे हैं, आप लोगों को पता ही नहीं है कि आप लोग के अंदर कितनी कैपेबिलिटी है। आप लोग सोए हुए हैं, आप लोगों को जागने की जरूरत है, अपनी कैपेबिलिटी को पहचानने की जरूरत है, तो एक तरीके से अपना पोटेंशियल बाहर निकालने की जरूरत है, ठीक है। फार्मर की इनकम डबल करने की बात की जा रही है, मॉडर्नाइज वैल्यू चेन करने की बात यहां पर की जा रही है, सोशल, फिजिकल और इकोनॉमिक सिक्योरिटी फिशरमैन की प्रोवाइड कराने की बात की जा रही है। तो आंसर क्या सही है चारों की चारों स्टेटमेंट में से? ए में बोला गया है वन टू थ्री, बी में बोला गया टू थ्री फोर, सी में बोला गया वन थ्री फोर और डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है? A B C F D. तो सही आंसर अगर देखो तो सारी की सारी स्टेटमेंट जो है वो पॉजिटिव स्टेटमेंट है और UPSC अक्सर पॉजिटिव स्टेटमेंट को करेक्ट देती है, कॉमन सेंस ये लगाने की बात करती है, पर लेकिन हर जगह नहीं, पर हाँ 95% से ऊपर पॉजिटिव स्टेटमेंट जो देखने को मिलेगी वो करेक्ट ही आप लोगों की रहेगी, किसी एक आधे क्वेश्चन को छोड़कर। तो ये ट्रिक भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं एग्जाम के अंदर में, क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं जो कई बार आप लोगों को काम आती हुई नजर आएंगी। छोटी छोटी चीजें हैं, प्रैक्टिस करने से आप लोगों के सामने निकल कर आएंगे, अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर चीजें आगे नहीं बढ़ पाएंगी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। एक और क्वेश्चन, यहाँ पर कुछ नंबर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे INDIA का जो फिशरी सेक्टर है उसके बारे में। 7.7 ग्लोबल जो फिश प्रोडक्शन है वो INDIA के अंदर देखने को मिल रहा है। सेकंड लार्जेस्ट है प्रोड्यूसिंग में जो कि कंट्री के अंदर में, ठीक है, और थर्ड लार्जेस्ट है एक्वाकल्चर के अंदर में, ये बोला गया है, ठीक है। वन स्टेटमेंट सही है, दो, तीनों या फिर कोई से भी नहीं। अभी यही बात मैंने डिटेल में आप लोगों को पढ़ाई है, ये स्टेटमेंट दोनों यहाँ पर अपोजिट कर दी गई है, तो ओनली वन स्टेटमेंट आप लोगों को करेक्ट देखने को मिलेगी। तो सारी की सारी चीजें यहाँ पर आप लोगों के सामने हैं, कंफ्यूजन हो तो पूछ लेना, वरना आंसर राइटिंग भी है, इसको भी आप लोगों को पार्टिसिपेट करना है। फिर से बोलता हूँ, दो सौ या फिर ढाई सौ या फिर डेढ़ सौ शब्द में आप लोग आंसर लिख सकते हैं। कोशिश क्या करो कि एक दो बच्चे का आंसर भी आप लोग एनालिसिस कर लो, ताकि कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में निकल के ना आए।
कुछ गलतियां की है तो दूसरों से सीख लो, ठीक है। उन्हें कहते हैं साथ ही हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। तो इस तरीके से एक दूसरे से सीख सीख कर आप लोग आगे बढ़ सकते हैं और काफ़ी कुछ नई चीज़ें अपनी ज़िंदगी में आप लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं। बहुत ही शानदार स्कीम थी। क्वेश्चन के साथ में INDIA वर्ल्ड की सिचुएशन भी आप लोगों को थोड़ी थोड़ी बता दी। अब कोई भी डाउट होगा तो उसको यहीं पर ही छोड़कर जाना है, अपने साथ में डाउट लेकर नहीं जाना है, ठीक है। I hope कि माइंड में क्लैरिटी आ गई होगी। पॉलिटी का काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए एग्जाम में बनते हैं। यहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चन खासकर पूछे जाते हैं क्योंकि कई बार ये न्यूज़ में रहते हैं। यहाँ पर बात की जा रही है क्यूरेटिव पिटिशन के बारे में। नाम से आप लोग समझ सकते हैं वैसे थोड़ा सा कि कुछ गलत कर दिया, अब उसको सही करने की कोशिश की जा रही है, या फिर सामने वाले को एक संभावना है कि उसके साथ में कुछ गलत हुआ है, फिर से रिव्यू किया जाएगा कि कुछ गलत हुआ है या फिर क्या सही हुआ है, ठीक है। इसको बोलते हैं क्यूरेटिव पिटिशन। मतलब क्या है? मतलब यहाँ पर यह है क्यूरेटिव पिटिशन का, अगर मान लीजिए कोर्ट ने कोई डिसीजन दे दिया और वो डिसीजन जो है वो सही नहीं है, तो यहाँ पर अपने ही डिसीजन को पहले तो कोर्ट रिव्यू करता है कि हाँ क्या पता मैंने गलत दे दिया हो, तो रिव्यू पिटिशन डाली जाती है कि भाई साहब सुप्रीम कोर्ट ये जो डिसीजन आपने दिया है एक बार यार चेक कर लो इसको, हो सकता है इसके अंदर कोई गलती हो, तो उसको आप लोग रिव्यू पिटिशन बोलते हैं कि रिव्यू करना अपने ही डिसीजन को। पर लेकिन जब यहाँ पर रिव्यू भी कर लिया उसके बाद भी अगर उसके अंदर में कोई दिक्कत रह जाए तो फिर आती है यहाँ पर क्यूरेटिव पिटिशन, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला आप लोगों को लास्ट हथियार देखने को मिलेगा, जो कि ये माना जाता है कि अब यहाँ पर इसका सोल्यूशन निकल गया तो निकल गया, वरना फिर यहाँ पर हाथ में कोई सोल्यूशन रहता नहीं है। तो इसलिए क्यूरेटिव पिटिशन को लास्ट कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी बोला जाता है, जो कि अवेलेबल है पर्सन जिसकी रिव्यू पिटिशन डिसमिस कर दी गई हो, उसके बाद में फिर यहाँ पर यह रहता है कि क्यूरेटिव पिटिशन यहाँ पर उसकी देखी जाए कि हाँ भाई साहब ऐसा कुछ हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो कोर्ट का एक तरीके से अपने ही डिसीजन को रिव्यू के बाद में फिर एक क्यूरेटिव के लिए डाला जाता है कि लास्ट चांस से देख लो यार तुमने से क्या पता गलत कर दिया हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो सेंटर के द्वारा यहाँ पर इन्फॉर्म किया गया अभी सुप्रीम कोर्ट को कि यहाँ पर एक तरीके से क्यूरेटिव पिटिशन जो कि कंपनसेशन की बात करती है भोपाल गैस त्रासदी। भोपाल गैस त्रासदी आप लोगों को पता है, भोपाल के अंदर में काफी बड़ा एक एक ट्रेजेडी हुई थी जिसमें एक पर्टिकुलर एक फैक्ट्री थी जिसमें से गैस निकली थी और उसकी वजह से रातों में ही हजारों लोगों की जान चली गई थी। डेट अगर आप लोग देखोगे तो आप लोग हैरान हो जाओगे, ये जो पर्टिकुलर ऐसी दुर्घटना घटी थी ये 1984 यानी कि उन्नीस सौ चौरासी की है। और मैं आप लोगों से यहाँ पर बात कर रहा हूँ क्यूरेटिव पिटिशन के बारे में बैठकर अभी यहाँ पर 2022 में, यानी कि अब तक भी यहाँ पर उनको प्रॉपर वे में उस तरीके का उनको यहाँ पर कंपनसेशन नहीं मिला है जैसी उनकी साथ में वहाँ पर दिक्कतें हुई थी। इसमें एक गैस निकली जिसका नाम आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है, वो क्वेश्चन के तौर पर कई बार पूछी जा चुकी है। भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर में ये त्रासदी हुई थी। इसके ऊपर एक मूवी बनी हुई है, अगर पूरी त्रासदी को अच्छे से समझना चाहते हैं तो मूवी देखेगा, राजपाल यादव है उस मूवी में।
जो कि यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट एक तरीके से इंसिडेंट को दिखाने की कोशिश की गई है और ऐसी मूवी खासकर आप लोगों को देखनी चाहिए जब भी टाइम लगता है, ठीक है। तो खासकर कोशिश किया करो, अगर कोई मूवी बताता हूँ संडे सैटरडे में आप लोग देख लिया करो टाइम निकाल के, क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ सीख मिलेगी आप लोगों को, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात क्या है, यहाँ पर ये बात की जाती है कि जो मेंशन, जो यहाँ पर एक बात की जाती है क्यूरेटिव पिटिशन, ये संविधान में मेंशन नहीं है, ठीक है, पर लेकिन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक केस लाया गया जिसका नाम था रूपा अशोक होरा वर्सेस अशोक होरा, और जो यहाँ पर ये केस आया था दो हज़ार बेसिकली दो का। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस में यहाँ पर ये बोला गया था कि हाँ यार ऐसा भी कुछ यहाँ पर होना चाहिए कि अगर एक बार रिव्यू कर लिया तो उसके बाद भी कुछ अगर कमी दमी बच जाए उसको पूरा किया जा सके। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हुआ कि ये कहीं ना कहीं अपनी गलतियों को सुधारने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक और मौका यहाँ पर रखा है कि क्या पता कुछ ऐसी गलती हो जाए कि गलती किसी भी इंसान को बेसिकली बहुत प्रॉब्लम में डाल सकती है। तो इसी के चलते यहाँ पर रिव्यू पिटिशन के बाद में क्यूरेटिव पिटिशन लेकर आएगी। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि रिव्यू पिटिशन के बारे में तो संविधान में लिखा हुआ है आर्टिकल 137 के अंदर में, 137 के अंदर में, जो कि सुप्रीम कोर्ट को इंपावर करता है कि यहाँ पर रिव्यू किया जाए एनी जजमेंट जो कि वो एक एक तरीके से जजमेंट दे चुके हैं, ताकि किसी के साथ में जो है अनजस्टिस ना हो सके, एक तरीके से जस्टिस का कोई गलत एक तरीके से यहाँ पर तरीके से डिलीवर नहीं किया गया उसको रिव्यू करने के लिए। तो क्यूरेटिव पिटिशन समझ में आ गया। अगर कोई पूछ ले किस आर्टिकल में है तो इसके बारे में याद रखना, आर्टिकल नहीं है ये, पर्टिकुलर केस का नाम आप लोग याद रख लेना, ठीक है, कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ओके। तो पूरी न्यूज़ थी, कोई भी डाउट हो तो बताना, उसको क्लियर करना है, ओके। ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसके बारे में आप लोगों से डिस्कस करता हूं और फिर यहां पर आप लोगों से एक क्वेश्चन भी पूछूंगा इसके बारे में, ताकि आप लोग यहां पर उसको भी अटेम्प्ट कर पाओ अच्छे से। हमारे देश में अभी छत्तीसवें नेशनल गेम आप लोगों को देखने को मिले गुजरात के अंदर में, और यहाँ पर जो पर्टिकुलर ये गेम थे ये स्टार्ट किए गए थे कहाँ से, अहमदाबाद। अहमदाबाद में एक पर्टिकुलर स्टेडियम जिसका नाम है नरेंद्र modi स्टेडियम, इसका पहले कुछ और नाम था, बताइए क्या नाम था। यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर modi जी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया और ये जो गेम है अभी यहाँ पर कंप्लीट हुए हैं। तो इस गेम के अंदर में क्या क्या परफॉर्मेंस रही किसकी, थोड़ा सा उसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है जो कि आगे के लिए क्वेश्चन बन सकता है, ये गेम छत्तीसवें गेम थे और ये आप लोगों को गुजरात में देखने को मिले। अभी सैंतीसवें गेम अनाउंस कर दिए गए हैं और वो आप लोगों को नेक्स्ट ईयर गोवा के अंदर देखने को मिलेंगे। तो ये एक छोटा सा पॉइंट तो आप लोग ये याद रख सकते हैं। बाकी ये जो गेम है यहाँ पर, ये छत्तीसवें गेम आप लोगों को कई सारी सिटी में देखने को मिले, जैसे कि अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, तो अलग अलग सिटी में यहाँ पर हुए। उनतीस सितंबर से बारह अक्टूबर तक यहाँ पर चले। इनका जब फाइनल रिजल्ट आया तो जो सर्विसेज है उसके द्वारा टॉप पोजीशन यहाँ पर ली गई। उसके इकसठ यानी कि इकसठ गोल्ड है, पैंतीस सिल्वर है और बत्तीस ब्रॉन्ज है। टोटल मिला के एक सौ अट्ठाईस यहाँ पर इसके पास में मेडल है। अगर बात करें यहाँ पर महाराष्ट्र स्टेट दूसरे नंबर पर आ, उनतालीस गोल्ड के साथ में, अड़तीस सिल्वर के साथ में और तिरसठ ब्रॉन्ज के साथ में।
आप लोग बोलोगे इसके मेडल ज़्यादा हैं फिर ये पहले पोजीशन पे क्यों नहीं है? क्योंकि पोजीशन जो है वो गोल्ड के हिसाब से डिसाइड की जाती है। अगर गोल्ड दोनों के इक्वल आ जाए तो फिर यहाँ पर सिल्वर के हिसाब से डिसाइड की जाती है। इस तरीके से जिसके ज़्यादा गोल्ड या सिल्वर होंगे वही पहली पोजीशन पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। हरियाणा यहाँ पर तीसरे नंबर पर है। मैं काफ़ी सरप्राइज था। नॉर्मली जिस पर्टिकुलर राज्य के अंदर में गेम होते हैं तो वहाँ पर काफ़ी कंफर्टेबल रहते हैं उसके लोकल एरिया के जो प्लेयर रहते हैं, और मैक्सिमम आप लोगों को पहले, दूसरे फिर तीसरे पोजीशन पर देखने को मिलते हैं। पर लेकिन यहाँ पर अगर आप लोग ध्यान से देखोगे जो गुजरात है वो बारहवीं पोजीशन पर आप लोगों को देखने को मिला, ठीक है। तो यहाँ पर 49 मेडल है गुजरात के, 13 गोल्ड जो यहाँ पर निकल कर आए। अब इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है, अगर आप लोग स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के स्टेट में खासकर जो जो भी प्लेयर यहाँ पर जीत कर आए हैं उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। एक कंफ्यूजन होगा कईयों को यहाँ पर, ये सर्विसेज क्या है यार, यहाँ तो स्टेट हरियाणा, तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला ये सब लिखे हुए हैं, पर यहाँ पर सर्विसेज क्या लिखा हुआ है? तो सर्विसेज में हमारी आर्म फोर्स आ जाती है, जैसे Indian army, air force, navy, तो उनके प्लेयर आते हैं और उनके प्लेयर आगे सबके छक्के छुड़ाकर चले जाते हैं। तो सर्विसेज ने यहाँ पर टॉप मारा है, ठीक है। तो क्योंकि वहाँ पर पूरे डिसिप्लिन के साथ में जिंदगी को एंजॉय करते हैं और वहाँ पर एक तरीके से मिल्खा सिंह मूवी देखिए ना, तो वो वाली ट्रेनिंग आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है काफी शानदार तरीके से। तो ये आप लोगों के सामने है बेसिकली, इसके बारे में याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आप लोगों को देना है, ठीक है। आगे चलते हैं। यहाँ पर ये वैसे क्वेश्चन तो मैंने आप लोगों को इसके ऊपर अटेम्प्ट कराया था, पर कुछ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन अभी आप लोगों से डिस्कस करूंगा जिसके साथ में आप लोग इस चीजों को और अच्छे से समझ पाएंगे। बात की जा रही है किसके बारे में, ये सिलेंडर लोरिस। यहाँ पर इसके चलते यहाँ पर अभी रिसेंटली ये न्यूज में आ गया है क्योंकि पहली बार हमारे देश के अंदर में इसके लिए फर्स्ट सेंचुरी बनाई गई है, ठीक है, जिसका नाम यहाँ पर कादुबुर स्प्लेंडर जो लोरिसिस का नाम यहाँ पर एक तरीके से रखा गया है। वैसे सिलेंडर आप लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है, सिलेंडर लोरिसिस एसएल नाम रख लीजिएगा, ठीक है। ये हिंदी में यहाँ पर स्प्लेंडर कर दिया, पता नहीं कैसे चेंज कर दिया, ठीक है। तो तमिलनाडु के अंदर में यहाँ पर इसको बेसिकली डिक्लेयर किया गया है, यहाँ पर जो basically wild life protection act 1972 के तहत में इसको प्रोटेक्ट किया जाता है। और तमिलनाडु के अंदर में यहाँ पर पहली एक सेंचुरी बनाई है जहां पर इसको प्रोटेक्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अभी कुछ इंपॉर्टेंट शब्द मैं आप लोगों को बताऊंगा जो वास्तव में इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर बात की जा रही है, यह है एयरबोरल। अगर आप लोगों से पूछे कि इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब आप लोगों को देखने को मिलेगा ऐसे जीव जंतु जो कि पेड़ पौधों के ऊपर नॉर्मली रहते हैं, अपनी जिंदगी जीते हैं, ठीक है। तो उनको यहाँ पर एयर, इनको यहाँ पर बेसिकली एयरबोरियल बोलते हैं, एयरबोरियल एनिमल के नाम से इनको जानते हैं, जो ट्री पर यानी कि पेड़ पौधे जो हैं उनके ऊपर अपनी जिंदगी व्यतीत करते हैं, वहीं पर ही चीजें खाते पीते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देखते हैं ये भी इसी कैटेगरी में आता है, ठीक है। एक शब्द लिखा हुआ है यहाँ पर, ये लिखा हुआ है बेसिकली प्रीमेट्स। प्रीमेट्स क्या होता है अगर आप लोगों से मैं पूछूं, वीडियो पॉज कर कर आप लोग बताइए। प्रीमेट्स जैसे कि हम जो है इंसान जो है कहीं ना कहीं इसी कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। नॉर्मली आप लोग बोल सकते हैं जो एक तरीके से जैसे हम जैसे इंसान, जैसे हाथ है हमारे पास में, उंगली है और अंगूठा भी है, उंगली और अंगूठा कहीं ना कहीं किसी चीज पर ग्रिप बना सकता है उसको पकड़ने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं एक प्रॉपर पैर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो यानी कि एक तरीके से जो इस तरीके की सिचुएशन में आते हैं, ठीक है, तो उनको प्राइमेट्स बोलते हैं। तो बोला गया कि यहाँ पर बोला गया कि they are not primates that can not jump, ठीक है। तो ये इसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है। बाकी खाता क्या है यहाँ पर, ये किसानों का दोस्त बोल सकते हैं, टॉक्सिक इंसेक्ट खाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर प्लांट्स और बेनिफिट होता है फार्मर्स को। जैसे आप लोगों ने देखा होगा केचुआ काफी किसानों का दोस्त माना जाता है, ठीक है, वो मिट्टी को खाकर उसमें खाद में कन्वर्ट कर देता है। तो उसी तरीके से आप लोग इसके साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। अगर बात करें INDIA के अंदर में फर्स्ट सेंचुरी जो थी यहाँ पर सिलेंडर लोरिसिस की, ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रही है तमिलनाडु के अंदर में। और इसका जो हैबिटेट है जहां पर ये रहता है वो ट्रॉपिकल जो इसका, इसी के साथ में यहाँ पर जो डेसिडियस फॉरेस्ट है वहां पर नॉर्मली ये पाया जाता है। और दो कैटेगरी के हैं यहाँ पर, एक तो ग्रे है और दूसरा रेड है। जो ग्रे टाइप का है ये श्रीलंका में और इसी के साथ में INDIA में, सदर्न INDIA में पाया जाता है। IUCN International Union of Conservation Nature के अंदर में से नियरली थ्रेटन की कैटेगरी में रखा गया है। जो रेड जो यहाँ पर आप लोगों को सिलेंडर लोरिसिस देखने को मिलेगा, ये ओनली श्रीलंका में पाया जाता है। और बाकी बात करें जो रेड वाले की, और ग्रे INDIA और श्रीलंका दोनों में पाया जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो ग्रे वाला है यहाँ पर इसको प्रोटेक्ट किया गया है कहां पर, ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में 1972 के शेड्यूल 1 में, क्योंकि इनकी कंडीशन ज्यादा खराब हो रखी है, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिएगा। क्वेश्चन मैंने आप लोगों से अटेम्प्ट भी कराया था कि फर्स्ट जो सेंचुरी यहाँ पर इनसे रिलेटेड वो कहां पर बनाई जा रही है, आसाम, तमिलनाडु, गोवा या फिर कर्नाटका। तो सही आंसर क्या है बताइए। अब ऐसे बराबर में ही लिखा हुआ है, ठीक है, <laughs> ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ओके। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाए तो कंफ्यूज आना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की ओर। ये न्यूज इंटरनेशनल रिलेशन के पॉइंट ऑफ से आप लोगों को हल्का सा इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। सबको पता है कि रसिया ने अभी यहाँ पर बहुत ही एक ऐसी हरकत है कि जिसकी वजह से यूक्रेन का 4 एरिया अपने कंट्रोल में ले लिया और बोला कि एक सेलिब्रेशन किया गया, बोला कि अब से हमारे रीजन है, ठीक है, जिसमें आप लोग यहाँ पर दोनास्क, इसी के साथ में खैरसान, नेक्स्ट यहाँ पर लोहांस्क और इसी के साथ में जापोरिजिया, ठीक है। तो ये 4 रीजन है जिसमें यहाँ पर अपने अंदर में इसको लेकर, और ये बोला रसिया ने कि यूएनजीए के अंदर में, यानी कि यूएन जनरल असेंबली के अंदर में एक वोटिंग कराई जाएगी जो कि सीक्रेट वोटिंग यहाँ पर होगी। यानी कि इनके द्वारा यहाँ पर ये बोला गया कि एक सीक्रेट वोटिंग के लिए इन्होंने यहाँ पर बेसिकली बोला सीक्रेट बैलेट के लिए यहाँ पर, पर लेकिन जनरल असेंबली में यहाँ पर सीक्रेट बैलेट कराने से मना कर दिया और बोला कि हम लोग यहाँ पर एक पब्लिक, यानी कि सबके लिए यहाँ पर पब्लिक वोट यहाँ पर होनी चाहिए। तो इसके चलते यहाँ पर क्योंकि इलीगल तरीके से एनेक्स किया गया यहाँ पर रसिया के द्वारा ये एरिया, तो ये बातें यहाँ से निकल कर आ रही है। तो इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोग याद रखिएगा अगर क्वेश्चन बन जाए। और INDIA ने फेवर में डाला है वोट यहाँ पर, बेसिकली जब अल्बेनिया के द्वारा यहाँ पर बोला गया कि वोट ऐसा कुछ होना चाहिए <clears throat> तो इसकी वजह से भी यहाँ पर ये न्यूज़ में है। बाकी क्या कैसे आगे चीज़ें होती है तो वो हम लोग समझेंगे, तो उसके बारे में और अच्छे से जानेंगे, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
इनइक्वलिटी का मतलब समझते हो, यानी कि कोई बहुत ज़्यादा अमीर है, कोई बहुत ज़्यादा गरीब है, एक तरीके से डिवाइड हो रखा है सोसाइटी के अंदर में। किसी के पास में फ़ोन है, इंटरनेट है, अच्छे खासे गजट है, यहाँ पर सारी चीज़ें हैं, और किसी के पास में खटके वाला फ़ोन भी नहीं है। किसी के पास में एजुकेशन लेने के लिए सारे रिसोर्सेज हैं और किसी के पास में जरा सी भी कोई चीज़ें नहीं है, तो वो इनइक्वलिटी बोल देते हैं आप लोग यहाँ पर। अभी INDIA के अंदर में यहाँ पर बोला गया कि इनइक्वलिटी रिड्यूस हुई है, हमारी रैंक जो है वो 123 हो गई यहाँ पर, रिड्यूस एक तरीके से जो रैंक है बोला गया फॉर रिड्यूसिंग इनइक्वलिटी, और इंप्रूव हुई है 6 प्लेसेस से 2020 के कंपेयर में, तो ये अच्छी बात है यहाँ पर। तो यहाँ पर बात की जा रही है CRI, यानी कि कमिटमेंट टू रिड्यूस इनइक्वालिटी, यानी कि जो भी असमानता है उसको कम करने की बात की जाती है। तो गवर्नमेंट के द्वारा कई सारी पॉलिसीज यहाँ पर लाई गई हैं, जिसके चलते यहाँ पर 161 कंट्रीज को देखा गया, और कोविड नाइन्टीन के टाइम पर ये इनइक्वलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी गई थी, तो उसको और थोड़ा सा सही डायरेक्शन में लेकर चलने की बात की गई। हमारे देश के बारे में बात करें तो याद रखिएगा हमारी रैंक जो है 123 है, और ये जो है किसके द्वारा प्रिपेयर की जाती है, तो ऑक्सफैम इंटरनेशनल और डेवलपमेंट फाइनेंस के द्वारा यहाँ पर ये रिपोर्ट तैयार की जाती है। तो CRI index कौन तैयार करता है, ये तैयार करता है। हमारी रैंक क्या है, तो ये 123, ठीक है, तो 1 2 3, तो इस तरीके से आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि कई बार यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो हल्का सा तो आइडिया कम से कम आप लोगों को जरूर होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पॉलिटी की न्यूज़ है यहाँ पर ये, जो कि छोटी सी न्यूज़ है पर लेकिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर, और एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। कम्युनिटी का नाम क्या है यहाँ पर, कम्युनिटी का नाम है यहाँ पर दाऊदी बोरा, ठीक है। तो ये जो कम्युनिटी है, इस कम्युनिटी के रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट ने अभी यहाँ पर एक केस सुना है, और बात की जा रही है यहाँ पर एक्स कम्युनिकेशन के बारे में, यानी कि जैसे आप लोगों ने सुना है एक्स गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, उसी तरीके से यहाँ पर एक्स कम्युनिकेशन के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, पर लेकिन इसका उससे रिलेशन नहीं है, ये कंप्लीटली डिफरेंट चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी जिसको एक्स कम्युनिकेशन बोलते हैं। अब इसके बारे में आप लोगों से बात करूंगा, पहले हम लोग बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा क्या बोला गया। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोला गया कि वो एग्जामाइन करेगा, इनके चेक करेगा excommunication of the Dawoodi Bohra जो कम्युनिटी है उसका, उसके मेंबर का वो कंटिन्यू है यहाँ पर। मतलब कहने का यहाँ पर ये कि जो ये कम्युनिटी है यहाँ पर, उनको कई बार इस तरीके से ट्रीट किया जाता है जैसे कि यहाँ पर उनका ये एक तरीके से इसका पार्ट ही नहीं है, यानी कि बेसिकली उनको एग्जाइल की तरीके से रखते हैं, यानी कि एक तरीके से उनको पार्ट नहीं मानते हैं, उनको सोसाइटी से अलग थलग डाल देते हैं, कई सारी चीज़ों में उनको पार्टिसिपेट नहीं कर देते। ये मुस्लिम कम्युनिटी है, इनको यहाँ पर नहीं इंक्लूड किया जाता है, ये मॉस्क में भी इनको एंट्री नहीं दी जाती है, या जहाँ पर दफनाया जाता है वहाँ पर कई बार इनको एंट्री नहीं मिलती है, तो इस तरीके से इनको अलग थलग रखा जाता है। तो एक तरीके से यहाँ पर कई बार ये बोलते हैं कि ये एक तरीके से उन्हें कहते हैं कि एक तरीके से आप लोगों ने देखा होगा जो आर्टिकल 17 है, यानी कि छुआछूत एक तरीके से अलग रखने की कोशिश करती है। कम्युनिटी के अंदर ही यहाँ पर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है, एक कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी को उसी के अंदर में अलग थलग रखने की कोशिश करती है। ये कम्युनिटी नॉर्मली देखा जाए तो ये ओनली हमारे देश में नहीं, ये INDIA के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, यमन के अंदर, ईस्ट अफ्रीका के अंदर में, मिडिल ईस्ट के अंदर में पाई जाती है। और टोटल मिलाकर इसके लोग लगभग आप लोगों को 1 मिलियन यानी कि 10 लाख के करीब लोग देखने को मिलेंगे।
तो हमारे देश में इस कम्युनिटी के साथ में क्या हो रहा है तो उसको चेक करेगा सुप्रीम कोर्ट, उसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज में, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई बार आप लोगों से यहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं, तो आप लोगों को कम से कम एटलीस्ट इतना आइडिया होना चाहिए कि अच्छा इस तरीके से चीज़ों को लेकर चला जा रहा है, ठीक है। तो ये होगी इसके बारे में कंप्लीटली बेसिक बातें जो आप लोगों को बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। कोई भी डाउट हो तो उसको पूछ लिया करो, डाउट नहीं रखना है किसी भी तरीके से, क्योंकि आप लोगों को पता है यहाँ पर एक तरीके से सिया और सुन्नी के बीच में काफी दिक्कत रहती है। तो दाऊदी बोहरा कम्युनिटी जो है यहाँ पर ये सिया सेक्ट के अंदर में आती है। इसके लीडर जो थे यहाँ पर अल दाए अल मुक्त, यहाँ पर मुतलक, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे इसके जो लीडर थे, ठीक है, यानी कि जो एक तरीके चीजों को एक तरीके से सही तरीके से लेकर चलते हैं स्टार्टिंग से, तो उनके बारे में बात की जाए तो एक्स कम्युनिकेशन भी आप लोग याद रखें, किसी को एक तरीके से एग्जाइल में रखना, ठीक है, उसको कम्युनिटी से बाहर निकाल देना, वो वाली फीलिंग आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। हालांकि हमारा देश आजाद है, संविधान के हिसाब से सबको इक्वल राइट मिलते हैं, तो उसी को सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर चेक करेंगे, ओके। ये यहाँ पर वन लाइनर टाइप की न्यूज है। पहली जो न्यूज आ रही है वो डिफेंस से निकल कर आ रही है। डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा फोर्थ ये डिफेंस बेसिकली अटैचेस जो कॉन्फ्रेंस देखने को मिली यहाँ पर न्यू दिल्ली के अंदर में अभी रिसेंटली। इसके अंदर में INDIA जो है वो चाहता है अपने जो फ्रेंडली नेशन है उसके साथ में अच्छे रिलेशन बना के रखे, और ताकि फ्रेंडली नेशन के साथ में अच्छे रिलेशन के साथ साथ में हमारे देश में इन्वेस्टमेंट भी आए वहां से, यानी कि हमारे देश में आके वो लोग जो है एक तरीके से एफडीआई लेकर आए। और खासकर दो राज्य का नाम याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु में डिफेंस कॉरिडोर बना रहे हैं, मतलब यहाँ पर डिफेंस से रिलेटेड बहुत सारी एक्टिविटी हम लोग कर रहे हैं ताकि डेवलपमेंट किया जा सके। तो इसके चलते यहाँ पर हम लोग चाहते हैं कि इन्वेस्टमेंट भी मिले, ठीक है। तो उसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है अभी रिसेंटली, तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस के बारे में याद रख सकते हैं। प्रेसिडेंट जो मुर्मू है उनके द्वारा first Kolkata Agartala express train जो है वो यहाँ पर फ्रॉम त्रिपुरा ये अभी देखने को मिली, और एक्सटेंशन है यहाँ पर गुवाहाटी कोलकाता गुवाहाटी जो बेसिकली ट्रेन उससे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा है, हल्का सा अगर इस एरिया से आते हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि ऐसा कुछ हो रहा है। आसाम के अंदर में जो प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी हैं उनके द्वारा ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, ये है बेसिकली परम, ठीक है, P A R M Param Kamrupa, ठीक है। तो परम कामरूपा क्या है पहले तो ये पूछा जा सकता है। तो ये सुपर कंप्यूटर है जो कि I T I I T Guwahati के अंदर में इनोग्रेट किया गया, किसके द्वारा, हमारी कंट्री के प्रेसिडेंट के द्वारा, मतलब आसाम के अंदर में, ठीक है। इंडियन नेवी के द्वारा यहाँ पर बात की जा रही है एक पर्टिकुलर एक्सरसाइज के बारे में, तो याद रखिएगा यहाँ पर। तो इस तरीके एक्सरसाइज आप लोगों से पूछी जा सकती है अगर डिफेंस की तैयारी आप लोग कर रहे हैं। जब कोई डिफरेंट हो तो आप लोगों से क्वेश्चन ही बन सकता है। तो बात की जा रही है प्रस्थान के बारे में, तो ये कृष्णा गोदावरी बेसिन पर ये बेसिकली जो ओडीए यानी कि ऑफशोर डेवलपमेंट एरिया है वहां पर ये एक्सरसाइज आप लोगों को देखने को मिली इंडियन नेवी के द्वारा, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं है, ओके। आगे चलते हैं, यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस दे दिया गया किसको, डेटा सेंटर को, यानी कि जहां पर डेटा वगैरह रखा जाता है वो भी एक इंफ्रास्ट्रक्चर की कैटेगरी में आएगा, क्योंकि ये आसान नहीं है। आप लोग खुद देखो, जैसे फेसबुक हो गया, गूगल हो गया, यूट्यूब हो गया, जो भी वीडियो यहाँ पर डेली मैं रेगुलर अपलोड करता हूँ वे कहीं ना कहीं यूट्यूब के ऊपर स्टोर रहती हैं। आप लोग खुद भी डाउनलोड करते हो तो आप लोगों के लैपटॉप में स्टोर रहती हैं। पर लेकिन जिस दिन मैंने पहली वीडियो अपलोड की थी, पहली वीडियो जब अपलोड की थी ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर को, इस पर्टिकुलर चैनल पे कहीं पर भी यूट्यूब पर पहली वीडियो जो मेरी आई थी वो इस धरती के ऊपर वो आई थी ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर को, ठीक है, जो कि मैंने अपलोड की थी, ठीक है। तो यहाँ पर ट्वेंटी एट्थ नवंबर 2016 से लेके जो जो भी वीडियो मैंने आज तक अपलोड की है वो सारी वीडियो आप लोग जाकर अगर कोई सी भी देखोगे ना तो वो सारी की वीडियो आप लोगों को इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो वो कहीं ना कहीं सेव हो रखी होंगी ना, तो वो एक तरीके से जो यूट्यूब का सर्वर है उसके ऊपर सेव हो रखी है सारी की सारी वे। तो उसके लिए एक ढांचा बनाना पड़ता है। तो हमारे देश में खासकर अगर बात करें तो इन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं दिया जाता था पहले, पर जैसे जैसे ऑनलाइन चीज़ें बढ़ रही हैं सारी तो इनके ऊपर फोकस दिया जा रहा है। तो डेटा सेंटर जो कि more than five megawatt capacity का IT load यहाँ पर देखने को मिलेगा, उसके ऊपर यहाँ पर बात की जा रही है। और यहाँ पर एक तरीके से यह है कि इनेबल करेगा डेटा सेंटर कंपनीज को ताकि ईजिली एक्सेस हो सके उनको, जो भी इंस्टीट्यूशन, जो भी यहाँ पर एक तरीके से इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट और लोअर रेट या फिर अट्रैक्ट कर सके फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी इसमें आसानी से यहाँ पर एक तरीके से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भी बहुत ज़्यादा फायदा यहाँ पर ये पहुंचाएगा, ठीक है। तो ये है बेसिकली इसको ढांचागत विकास यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर की कैटेगरी में डाल दिया गया डेटा सेंटर को, ये क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है, ठीक है। डिस्कस किया था डिटेल में LEADS के बारे में, इसको बोलते हैं basically logistic ease across different state, ठीक है। तो ये इसकी रिपोर्ट आई थी यहाँ पर, तो ये किसके द्वारा पब्लिश की जाती है ये रिपोर्ट, तो यहाँ पर कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री, तो ये डिस्कस किया था मैंने, याद रखिएगा। पंद्रह स्टेट जो थे वो अचीवर थे यहाँ पर, ठीक है, जब डिस्कस किया था। इंडियन रेलवे के द्वारा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बन जाएगा डायरेक्ट बोलेंगे यहाँ पर बेसिकली फ्लाइट ईएमयू क्या है यहाँ पर ये, ठीक है, किसके द्वारा इसको टैकल किया जाता है, तो इंडियन रेलवे के द्वारा यहाँ पर टैकल किया जाता है। तो वंदे भारत का वर्जन है बेसिकली यहाँ पर, ठीक है, ट्रेन की कैटेगरी में जब बात करोगे, ओके। आगे बात करते हैं यहाँ पर, यह है UNDP, United Nation Development Programme के बारे में जब आप लोग बात करते हैं तो इसके द्वारा सेलेक्ट किया गया यहाँ पर RA.AG। इसी के साथ में यहाँ पर Friends of Women World Banking, World Banking India, तो ये FWWB INDIA, तो यहाँ पर ये दोनों पार्टनर में आकर हमारे देश में ये फोकस करेंगे कि एग्रीकल्चर या फिर उसके साथ में जो अलाइड सेक्टर है एग्रीकल्चर के सपोर्ट में जो सेक्टर है, जैसे कि घर पे पशुपालन हो गया, फूल भगवान फलों की खेती हो गया, वो सारी चीज़ें उनको कैसे यहाँ पर सपोर्ट किया जा सके ताकि वैल्यू चेन यहाँ पर इंटरवेंशन प्रोवाइड कराया जा सके और एंटरप्राइज प्रमोशन यहाँ पर देखा जा सके एक तरीके से। देखिए जो भी खेती बाड़ी करता है ना, खासकर एक तरीके से सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये रहती है खेतों में जो भी माल पानी वो उगाते हैं वो मार्केट तक नहीं पहुंच पाता है, ठीक है, उससे पहले बहुत सारा खराब हो जाता है, तो उसके ऊपर काम करना चाहिए। और इसी के साथ में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी है इस एरिया में काम करने के लिए, तो ये रहता है, ठीक है। तो बेसिक चीज़ें याद रखिएगा। तो UNDP United Nation Development Programme जो है वो यहाँ पर काम कर रहे हैं, ठीक है। INS तरकश ये पहुंच गया है साउथ अफ्रीका, ठीक है, तो पार्टिसिपेट कर रहा है IBSAMAR इस एक्सरसाइज में, ठीक है, तो INDIA भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहा है ऐसा बोल सकते हैं। इसराइल और लेबनान जो है उनके द्वारा हिस्टोरिक एग्रीमेंट साइन किया गया मैरीटाइम बाउंड्री को लेकर।
नॉर्मली कई बार इसराइल जो है यहाँ पर इन देशों को पीटता हुआ नजर आता है, ठीक है। ये इसराइल हो गया, ये लेबनान हो गया। और यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा गया था कि कौन सी कंट्री जो है वो यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी के साथ में बॉर्डर टच करती है, ठीक है। तो जॉर्डन यहाँ पर था, सीरिया, लेबनान, इसराइल। तो यहाँ पर आप लोग इस तरीके से देख सकते हैं। पूछा गया एक एक क्वेश्चन ये था कि लैंडलॉक कंट्री कौन सी है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ले जाए तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं तो इस तरीके क्वेश्चन बन जाते हैं। तो लेबनान, सीरिया, इसराइल और यहाँ पर जॉर्डन आप लोगों को देखने को मिल रहा है। ये इराक आप लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब कुछ ऐसा ही क्वेश्चन था, एक्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा है, पर लेकिन इस लोकेशन से क्वेश्चन पूछा जा चुका है क्योंकि बहुत ज्यादा ये लोकेशन न्यूज में रहती है। ओके, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कल को अगर क्वेश्चन पूछे। और गोलन हाइट ये किसका पार्ट है? ये सीरिया का पार्ट है, पर लेकिन हथियार किसके द्वारा गया है? आज की डेट में इसराइल के कंट्रोल में है। एक सी है यहाँ पर, इनके बीच में इसका नाम आप लोग बताइए, देखता हूँ कौन कौन बताता है, ठीक है। न्यूज में है, क्वेश्चन बन जाए तो कंफ्यूजन आना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर बात की जा रही है ऑक्सफॉम इंटरनेशनल के बारे में। तो ऑक्सफॉम इंटरनेशनल, ठीक है, ऑक्सफॉम इंटरनेशनल और इसी के साथ में डेवलपमेंट फाइनेंस जो एक तरीके से इंटरनेशनल है, उसके द्वारा अनाउंस किया गया कमिटमेंट टू रिड्यूस इनइक्वालिटी। तो इसमें कौन सी जो है फर्स्ट कंट्री इसने टॉप किया है? स्वीडन, जर्मनी, फिनलैंड या फिर नॉर्वे? अभी मैंने बताया, इसके बारे में आंसर दीजिए। बात की जा रही है सोशलिस्ट आइकन जिनका नाम जयप्रकाश नारायण, उनको रिसेंटली अभी यहाँ पर आप लोग देखते हैं birth anniversary, death anniversary celebrate की जाती है इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी की। तो यहाँ पर इस तरीके की पर्सनैलिटी के बारे में पूछा जा सकता है आप लोगों से। तो यहाँ पर इनकी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई, किस राज्य में पैदा हुए थे? गुजरात, बिहार, मध्य प्रदेश या फिर आसाम। इसी के साथ में बात की जा रही है यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल एआई हब और रिसोर्सेज किट, ये एक तरीके से इंश्योर करेगी रेस्पॉन्सिबल एडेप्शन ऑफ एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। किसके द्वारा यहाँ पर रिलीज किया गया इसको? नीति आयोग, इसी के साथ में नैसकॉम, FICCI या फिर यहाँ पर A double S C H A M. तो सही आंसर क्या है ये बताना है। बात की जा रही है यहाँ पर जो मैंने अभी डिस्कस किया था आप लोगों से, 36 नेशनल गेम 2022 के किसके द्वारा टॉप किया गया? रेलवे की टीम के द्वारा, सर्विसेज की महाराष्ट्र या फिर हरियाणा। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। और अपने अपने राज्य के बारे में थोड़ा सा देख लेना कि आप लोगों का राज्य जो है वो कौन सी पोजीशन पर है अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो, ठीक है। इंटरेस्टिंग है यहाँ पर सी सेट का क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कर कर एक बार आप लोग अटेम्प्ट कर लेना तो आप लोगों को अच्छा लगेगा, और उसके बाद में आंसर मैं आप लोगों को भी बताऊंगा। तो पांचों के पांचों क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को देने हैं, आप लोग इनका आंसर दीजिए। तब तक मैं आप लोगों से कुछ बातें डिस्कस कर लेता हूं, खासकर प्लेस इन न्यूज और वोकेबलरी, फिर इनका आंसर बताऊंगा। Okay, important river place in news के बारे में आप लोग यहाँ पर देखते हैं, कृष्णा रिवर के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। सबसे पहले तो क्वेश्चन आप लोगों को यही पता होना चाहिए किस किस राज्य से होकर कृष्णा रिवर जो है वो गुजरती है, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है और जाकर कहां पर गिरती है? बे ऑफ बंगाल के अंदर में ये बेसिकली यहाँ पर जाकर गिरती है, ठीक है।
तो ये बेसिक चीज़ें इसके बारे में जो आप लोग याद रख सकते हैं। कई बार ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ले जाते हैं, तो छोटी छोटी सी इन्फॉर्मेशन रहती है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। लगभग 1400 किलोमीटर के करीब आप लोगों को यहाँ पर ये रिवर आप लोगों को नजर आएगी। ओरिजिनेट कहाँ से होती है यहाँ पर, ये वेस्टर्न घाट में जो बेसिकली महाबलेश्वर है, ठीक है। तो पॉइंट आप लोगों को देखने को मिलेगा, यहाँ से ये फ्लो होती है और बे ऑफ बंगाल में जाकर गिर जाती है, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर फोर्थ लार्जेस्ट रिवर है यहाँ पर, जो कि यहाँ पर आफ्टर द गंगा इंडस और इसी के साथ में गोदावरी, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा इतना आइडिया कम से कम जरूर रखिएगा। रिवर से कई बार आप लोगों के क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए। और अगर कोई रिवर आप लोगों के राज्य से होकर गुजरती है, काफी फेमस रिवर है, तो उसके बाद तो थोड़ा सा और फोकस आप लोगों का हो जाना चाहिए, ओके। तो आप लोगों की जिंदगी में मैं पांच नए शब्द ऐड करने जा रहा हूं। इसका मतलब यह है कि आप लोग इन शब्द को यूज कर सकते हैं अपनी आंसर राइटिंग में, अपनी इंग्लिश को इंप्रूव करने में, NDA, CDS, SSC बैंकिंग के अंदर में, या फिर कहीं पर भी जो आप लोगों से ये क्वेश्चन एक तरीके से शब्द भी पूछे जा सकते हैं और आप लोग इनको बेसिकली यूज भी कर सकते हो अपना particular answer writing, essay writing कहीं पर भी, ठीक है। ये न्यूज़पेपर पढ़ने में जब आप लोग बैठते हो ऐसे शब्द यूज होते हैं, जैसे वेंडलाइज्ड, यानी कि एक तरीके से किसी चीज़ को तोड़ना, डिमोलिश करना, डैमेज कर देना, उपद्रव मचाना भी आप लोग बोल सकते हैं। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि ये ऐसा शब्द रहता है कि यहाँ पर ये चीज़ वेंडलाइज कर दी गई है, ठीक है। तो ये शब्द काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलता है। खासकर ऐसे शब्द ना आप लोगों को, ये जो रिपीटेड शब्द रहते हैं उनके बारे में तो कम से कम एटलीस्ट पता होना चाहिए, क्योंकि यही शब्द होते हैं यार जो आप लोगों से पेपर में पूछे जाते हैं, फिर एंटोनिम या फिर सिनोनिम्स के अंदर भी, ठीक है। तो अगर एक बार आप लोग इनको रिवाइज कर लोगे और जो भी शब्द मैं डिस्कस करता हूँ कम से कम वीक में एक बार बैठकर उनका रिविजन जरूर किया करो, इतना जरूर किया करो यार, ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, वरना पढ़ाता तो चला जाऊंगा पर लेकिन आप लोगों की चीज़ें याद नहीं रहने वाली है, ठीक है। एक शब्द है यहाँ पर जो कि डेमिनिशन, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब होता है कमी। जैसे कि मैं जब भी आप लोगों के लिए वीकेंड में वीडियो लेकर आता हूँ क्वेश्चन के लिए, तो वहाँ पर कई सारे बच्चे जो हैं उसमें प्रैक्टिस करते हैं और फिर कहते हैं कि सर थोड़े से क्वेश्चन और ऐड कर दिया करो, ठीक है। तो मतलब एक तरीके से हर टाइम कमी फील होती रहती है। मैं कहता हूँ जितने दे रहा हूँ पहले उनको प्रैक्टिस कर लो अच्छे से, <laughs> क्योंकि वीक में भी आप लोगों को पता है हर जो डेली क्वेश्चन मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है, फिर आप लोगों से प्रैक्टिस के लिए फिर मंथली वीडियो आती है, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो जाती है कि बहुत सारा रिविजन हो जाता है, ठीक है। तो कमी नहीं होती है, तो आप लोगों को कंटिन्यूस रखा करो थोड़ा सा। बेसिकली डेमिनिशन की जगह आप लोग रिस्ट्रिक्शन भी वर्ड यूज कर देते हैं, कई बार लिमिटेशन भी आप लोग बोल देते हैं। अपोजिट क्या होगा, इंक्रीज कर देना, तो वो सारी चीज़ें देखने को मिलती है। तो नया शब्द अगर आप लोगों को जानने को मिल रहा है तो अच्छी बात है, उसको इस्तेमाल करोगे तो ही याद रहेगा। एक शब्द है, ये नॉर्मली शायद आप लोगों ने सुना नहीं होगा, किसने सुना है बताना, इसको बोलते हैं स्लेजी, ठीक है। तो जैसे कि एक तरीके से लेजी होता है ना, उससे स्लेजी बता दिया बेसिकली। लेजी यानी कि एक तरीके से सुस्त इंसान पड़ा हुआ है, <clears throat> उसी से आप लोग बोल सकते हैं कि निर्बल इंसान है, ठीक है। तो ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर सोर्डेड भी नॉर्मली कई बार यूज किया जाता है यहाँ पर। तो इस तरीके के शब्द आप लोगों से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये शब्द अगर यूज करोगे तो ही नए शब्द सीखोगे, तभी शशि थरूर बनोगे, ठीक है, वरना ऐसे नहीं होने वाली ये चीजें।
एक बच्चा कह रहा था कि सर जैसे वीडियो आती है धूमधाम से वीडियो को देखने आता हूँ, तो बोलना आगे से कि सर पेनेपली से मैं यहाँ पर वीडियो देखने आता हूँ, ठीक है। तो पेनेपली मतलब धूमधाम से, ठीक है, एक तरीके से पूरा, एक तरीके से पूरा शानदार तरीके से शोबाजी के साथ में कि भाई साहब वीडियो देख रहे हैं, अरे वीडियो देख रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, सबको दिखाओ, ठीक है, एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि आप लोग देखो सामने वाले को ना रिजल्ट दिखना चाहिए, एक्सरसाइज कैसे कर रहे हो ये मत दिखाओ किसी को, आपकी बॉडी फिट होनी चाहिए, वो रिजल्ट दिखना चाहिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और लोग कहेंगे यार फिट कैसे रहते हो इतने, ठीक है। तो उसको ये नहीं पता कि पीछे बंदा कितनी मेहनत कर रहा है। तो वही आप लोगों की एग्जाम की प्रिपरेशन में होना चाहिए। लोगों को आप लोगों के हाथ में किताब नहीं दिखनी चाहिए, बस उनको रिजल्ट देखना चाहिए कि यार ये पढ़ता हुए तो देखा नहीं, रिजल्ट बड़ी जल्दी आता है इसका, वो वाली फीलिंग होनी चाहिए। और वो वाली फीलिंग कब आएगी, जब आप लोग अकेले में बैठकर संघर्ष करोगे, ठीक है, तो आप लोगों को वो वाली फीलिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी। बात की जा रही है एट्रेशन के बारे में, तो एट्रेशन जो शब्द आप लोगों के सामने यहाँ पर ये है, इसका मतलब है संघर्षण, ठीक है, किसी चीज को रिड्यूस कर देना उसकी स्ट्रेंथ में एक तरीके से ना, आप लोग इस तरीके से यहाँ पर इसको देख सकते हैं कि इरोज कर देना, कोई चीज कम कर देना, यानी कहते हैं कई बार कि यहाँ पर ये रस्सी जो है उस पर जो कुआं रहता है उसकी मेड पर उसको घिसते रहते हैं तो घिस घिस कर कम हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर कई बार सुना होगा कि मिट्टी का इरोजन हो गया, तो यानी कि चीज़ें कहीं ना कहीं कमजोर होना भी आप लोग बोल सकते हैं, इसीलिए यहाँ पर स्ट्रेंथिंग जो है वो उसका अपोजिट शब्द बन गया, ठीक है। तो पांच शब्द तो हैं, बाकी अगर टाइम लगे तो जो एक तरीके से एंटोनिम और सिनोनिम्स हैं उनके ऊपर भी थोड़ा सा आप लोग फोकस दे लेना। अगर आप लोग थोड़ा सा दया करोगे मेरे ऊपर तो इनके ऊपर भी कुछ कुछ आप लोग थोड़ा सा सेंटेंस बनाकर देख लेना, ठीक है। टाइम निकाल लिया करो यार, ये आप लोगों के लिए ही है, ओके। क्वेश्चन के आंसर देख लेते हैं, फिर बोलोगे सर आंसर तो दिए नहीं यहाँ पर। तो यहाँ पर ये बेसिकली जो जो यहाँ पर Oxfam International and Development Finance interpret यहाँ पर इंटरनेशनल जो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला, इसके द्वारा जो अनाउंस किया गया यहाँ पर CRI, तो इसमें टॉप किसके द्वारा किया गया, तो याद रखिएगा यहाँ पर टॉप किया गया नॉर्वे के द्वारा, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, हमारे देश की रैंक कितनी थी वो आप लोगों को बताना है, रिविजन कर लो थोड़ा। यहाँ पर जयप्रकाश नारायण जी जो है वो बिहार से निकल आते हैं, तो इनकी बर्थ एनिवर्सरी देखने को मिलती है ग्यारह अक्टूबर को, ठीक है। तो ये आप लोग इनके बारे में याद रखिएगा, 1902 में ये पैदा हुए थे, ठीक है, तो बिहार के अंदर। ये यहाँ पर बात की जा रही है रेस्पॉन्सिबल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हब, इसके बारे में याद रखिएगा। तो ये फुल, ये बेसिकली किसके द्वारा, नेस्कॉम के द्वारा यहाँ पर ये एक तरीके से रिलीज किए गया, ठीक है। और यहाँ पर ये मैंने बता ही दिया अभी यहाँ पर 36 गेम कहाँ पर, ये याद रखिएगा, ये आप लोगों को बेसिकली किसके द्वारा जीते गया, सर्विसेज के द्वारा। 2023 में कहाँ पर होने वाले हैं गेम, उस राज्य का नाम आप लोगों को बताना है, ठीक है। बाकी अगर बात करें यहाँ पर सी सेट का क्वेश्चन, तो आंसर आप लोगों को यहाँ पर डी देखने को मिलेगा 71, ठीक है। तो ये एग्जैक्ट इसका आंसर है डी आप लोगों के सामने करेक्ट आंसर। सोल्यूशन भी है, इसको प्रैक्टिस आप लोग कर लिया करो सी सेट के क्वेश्चन को जरूर, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए यार। ये छोटी छोटी चीजें अगर प्रैक्टिस करके चलोगे तो ही सही तरीके से चीज़ों को आगे लेकर चल पाओगे, तो अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर पीछे छट जाती हैं चीज़ें, ठीक है।
SLV कमांडो है डेडिकेशन, डेडिकेशन के साथ में आंसर दिए गए, तो इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और जो पर्सन पूछा गया था मैंने वो था यहाँ पर बेसिकली हरमनप्रीत कौर, ठीक है, कैप्टन है इंडियन वुमेन टीम की, शानदार तरीके से यहाँ पर जीत कर आई है। इसको कहते हैं एक तरीके से जिंदगी में अपने, अपने टैलेंट का सही यूटिलाइज करना और दबना नहीं किसी से, ठीक है। तो इस तरीके की जिंदगी जियो तब आएगा मजा। तो ये था पूरा यहाँ पर एक तरीके से इन्फॉर्मेशन। कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए, अगर डाउट होगा तो बताना। बाकी पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम पर मिल जाएगी, उसको जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। कहाँ पर है, यहाँ पर Study Lover Veer के नाम से जाकर एक बार सर्च कर लेना आप लोग, यहाँ पर इसको सारी चीज़ें इकट्ठी वहाँ पर मिल जाएगी। और कोई भी डाउट होगा तो उसको दूर कर कर आप लोगों को आगे बढ़ना है, ठीक है। और देखो यार, थोड़ा सा डिसिप्लिन में चीज़ों को करना स्टार्ट करो। आप लोगों की ज़िंदगी है यार, अगर आप लोग ही नहीं सुधारोगे तो कौन सुधारेगा, ये तो बता दो मुझे। तो उसके ऊपर आप लोग काम करना ही करना पड़ेगा, और अगर आप लोग नहीं करोगे तो कोई और उस पर्टिकुलर एरिया में काम कर कर आप लोगों से आगे निकल जाएगा। आप लोग नहीं मेहनत करोगे तो किसी और के पास में पोस्ट चली जाएगी। और ये सारी चीज़ें आप लोगों ने पोस्ट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, रियल लाइफ में अगर आप लोग किसी को प्यार भी करते हैं और अगर आप लोग मेहनत नहीं करोगे तो वो भी किसी और के साथ में उसकी शादी हुई होती नजर आएगी, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो। तो मेहनत करने से ही आप लोगों को प्रॉपर आप लोगों की चीज़ें मिलेंगी, नहीं तो कोई और ले जाएगा उसको छीन कर, फिर रोते रहना काश वो कर लिया होता। तो एक काश का दर्द मत पालो, अपनी ज़िंदगी को एक सही पैटर्न में ला डालो, ठीक है। तो हाउस द जोश, जोश बिल्कुल हाई होना चाहिए, ओके, कहीं भी कोई कमी नहीं दिखनी चाहिए। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।